कि आज मुझे देश भर के 600 जिलों के कृषि विज्ञान केंद्र केवीके एवं देश के विभिन्न गांवों में स्थित दो लाख कॉमन सर्विस सेंटर पर जो हमारे किसान भाई बहन मौजूद हैं, जो आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे उनके अनुभव जानने का, उनकी बातें सीधे सीधे सुनने का एक दुर्लभ अवसर आज मुझे प्राप्त हुआ है। आप समय निकाल करके आए, एक उत्सव का माहौल बना करके बैठे हैं और मैं यहाँ मेरे टीवी स्क्रीन पे देख रहा हूँ आपके चेहरे की मुस्कान, आपका उमंग, उत्साह मेरे लिए बहुत ही खुशी का दिवस है आज। किसान हमारे अन्नदाता हैं, वे लोगों को भोजन देते हैं, पशुओं को चारा देते हैं, सारे उद्योगों को कच्ची सामग्री देते हैं। देश की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने का स्नेह, पूरा श्रेय हमारे किसान भाइयों और बहनों को जाता है। भारत खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर हो, इसके लिए हमारे किसान भाइयों बहनों ने अपना खून पसीना एक कर दिया। लेकिन समय के साथ किसान का अपना विकास धीरे धीरे सिकुड़ता चला गया। शुरू से ही देश के किसानों को उनके नसीब पर छोड़ दिया गया। हर सोच को बदलने के लिए एक निरंतर प्रयास की जरूरत थी, वैज्ञानिक प्रयास की जरूरत थी। प्रगतिशील किसानों को आगे ला करके किसानों के बीच में बदलते हुए युग के अनुसार बदलाव के लिए प्रयास करने की जरूरत थी। लेकिन उस काम में हमने बहुत साल विलंब कर दिया। पिछले चार सालों में हमने जमीन के रखरखाव से लेकर के उत्तम क्वालिटी के, अच्छी क्वालिटी के बीज तैयार हो, किसानों के लिए प्राप्त हो, बिजली पानी से लेकर के बाजार उपलब्ध कराने तक एक संतुलित और व्यापक योजना के तहत कार्य करने का हमने भरसक प्रयास किया है। और हमने तय किया कि 2022 तक देश के किसानों की आय दो गुनी करने का लक्ष्य लेकर के आगे बढ़ना है। किसानों को साथ लेकर के आगे बढ़ना है। सरकार की पुरानी नीतियों में बदल करके आगे चलना है। जहां जहां कठिनाई है उन दूर कर करके आगे बढ़ना है। जहां जहां पर रुकावटें हैं उसको खत्म करके आगे बढ़ना है। और जब हमने किसानों की आय दोगुनी करने की बात की तो बहुत लोग ऐसे थे जिन्होंने उसका मजाक उड़ाया, ये तो संभव नहीं है, ये तो मुश्किल है, ये कैसे हो सकता है, निराश करने का एक वातावरण बना दिया। लेकिन हमने तय किया, देश के किसान पर मेरा भरोसा था, अगर हमारे देश के किसान के सामने कोई लक्ष्य रखा जाए, आवश्यक वातावरण पैदा किया जाए, बदलाव लाया जाए, तो मेरे देश का किसान रिस्क लेने को तैयार है, मेहनत करने को तैयार है, परिणाम लाने को तैयार है और भूतकाल में उसने करके दिखाया है। हमने इसे पूरा करने के लिए लक्ष्य निर्धारित किया और उस दिशा में आप सबको किसानों को साथ लेकर के आगे बढ़ने का निरंतर प्रयास चल रहा है। इस काम को प्राप्त करने के लिए मुख्य रूप से चार बिंदुओं पर बल दिया जा रहा है। पहला है, किसान को जो लागत आती है, कच्चे माल की लागत आती है, वो कम से कम कैसे हो। दूसरा, वो जो पैदा करता है, जो उपज करता है, उसका उचित मूल्य मिले। तीसरा, किसान जो पैदा करता है, जो उपज करता है, उसकी बर्बादी रुक जाए। और चौथा, किसानी के उपरांत आमदनी के लिए वैकल्पिक स्रोत तैयार हो।
देश के किसानों को फसलों की उचित कीमत मिले, इसके लिए इस बार के बजट में सरकार ने एक बहुत बड़ा फैसला किया। सरकार ने तय किया कि अधिसूचित फसलों के लिए एमएसपी उनकी लागत का कम से कम डेढ़ गुना घोषित किया जाएगा। इसमें बहुत सारी चीजों का समावेश किया गया है और मैं आपको बताता हूं, एमएसपी के लिए जो लागत जोड़ी जाएगी उसमें दूसरे श्रमिकों के परिश्रम का मूल्य जोड़ा जाएगा, मवेशी और मशीन पर जो खर्च किया जाएगा वो भी जोड़ा जाएगा, बीज और खाद का जो खर्च होगा वो भी जोड़ा जाएगा, सिंचाई का खर्च भी जोड़ा जाएगा, राज्य सरकार जो जो लैंड रेवेन्यू देते हैं वो भी जोड़ा जाएगा, वर्किंग कैपिटल पर जो ब्याज देना पड़ता है वो भी जोड़ा जाएगा, लीज ली गई जमीन के लिए दिया गया किराया भी उसमें जोड़ा जाएगा। ये सब एमएसपी में शामिल है। इतना ही नहीं, किसान जो अपनी मेहनत करता है और उसके परिवार के सदस्य जो मेहनत करते हैं, उस मेहनत का भी मूल्य निर्धारित करके लागत के अंदर उसको भी जोड़ा जाएगा और उसके आधार पर एमएसपी तय किया जाएगा। कृषि के लिए सरकार बजट में एक निश्चित फंड आवंटित करती है। पिछली सरकार के पांच वर्षों में कृषि के लिए बजट आवंटन एक लाख इक्कीस हजार करोड़ रुपए का था, जिसे 2014 से 19 के लिए बढ़ाकर करीब करीब हमने इस पांच साल के लिए इसको दो लाख बारह हजार कर, करोड़ कर दिया। यानी करीब करीब कृषि के लिए बजट डबल कर दिया। यह किसानों के कल्याण के प्रति हमारी सरकार की प्रतिबद्धता को साफ साफ दिखाता है। आज देश में न सिर्फ अनाज का बल्कि फल, सब्जियां और दूध का रिकॉर्ड उत्पादन हो रहा है। हमारे किसान भाइयों ने पिछले 70 साल के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। पिछले 48 महीनों में कृषि के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई है।
वर्ष 2017-18 में खाद्यान्न उत्पादन करीब करीब 280 मिलियन टन से अधिक हुआ है, जबकि 2010 से 2014 तक पिछली सरकार के दरमियान एवरेज औसत वो 250 मिलियन टन के आसपास रहा था। इसी तरह दलहन के क्षेत्र में भी औसत उत्पादन में 10.5 प्रतिशत ten point five percent एवं बागवानी के क्षेत्र में 15 प्रतिशत यानी कि 15 परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई है। ब्लू रिवॉल्यूशन या नीली क्रांति के अंतर्गत मछली पालन के क्षेत्र में 26 प्रतिशत ट्वेंटी सिक्स परसेंट वृद्धि हुई है। तो दूसरी ओर पशुपालन व दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में करीब 24 प्रतिशत ट्वेंटी फोर परसेंट की वृद्धि हुई है। हमारा प्रयास है कि किसानों को खेती की पूरी प्रक्रिया में हर कदम पर मदद मिले, यानी बुआई से पहले और बुआई के बाद भी और फसल कटाई के बाद भी। सीधे तौर पर कहें तो फसलों के तैयार होने से लेकर बाजार में उसकी बिक्री तक, यानी बीज से लेकर बाजार तक सरकार कैसे मदद रूप हो सकती है, कैसे सुविधा बढ़ा सकती है, कैसे किसान को न्याय दिला सकती है, इसके लिए निर्णय कर रहे, किए जा रहे हैं, योजनाएं बनाई जा रही हैं। किसान कल्याण के लिए एक पूरी व्यवस्था बने, उस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। बुआई से पहले किसान यह जान पाए कि किस मिट्टी पर कौन सी फसल उगानी चाहिए, उसके लिए सॉइल हेल्थ कार्ड शुरू किया गया। एक बार जब ये पता चल जाए कि क्या उगाना है, तो फिर किसानों को अच्छी क्वालिटी के बीज मिले और पूंजी की समस्या से गुजरना न पड़े। इसके लिए किसान ऋण व्यवस्था की, की गई, किसान क्रेडिट कार्ड का दायरा बढ़ाया गया।
पहले खाद के लिए लंबी लंबी कतारें हुआ करती थी, लेकिन अब किसानों को यूरिया और अतिरिक्त खाद लेने के लिए वो आसानी से प्राप्त हो रहा है, कालेबाजारी नहीं करनी पड़ रही है। आज किसानों के लिए सौ प्रतिशत, शत प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट नीम कोटिंग वाला यूरिया देश में उपलब्ध है। बुआई के बाद जरूरत होती है सिंचाई की। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत आज देश भर में करीब करीब 100 सिंचाई परियोजनाएं पूरी की जा रही हैं। हर खेत को पानी मिले, इस लक्ष्य के साथ आगे बढ़ रहे हैं। किसानों को फसल, फसल में किसी भी तरह का जोखिम ना हो, इसके लिए आज फसल बीमा योजना है। फसल कटाई के बाद जब किसान का उत्पाद बाजार में पहुंचता है, उसमें उसे अपने उपज की सही कीमत मिले, इसके लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ई नाम शुरू किया गया है, ताकि किसानों को अपनी उपज का पूरा पैसा मिल सके। और सबसे बड़ी बात कि अब बिचौलिए किसानों का प्रॉफिट हजम नहीं कर सकते, मार नहीं खा सकते, कटकी नहीं कर सकते। आइए देखते हैं इन योजनाओं से हमारे किसान भाई बहनों को क्या लाभ मिला, उनके जीवन में क्या बदलाव आया, और उन्हीं के मुंह से सुनेंगे, उन्हीं के अपने अनुभव से सुनेंगे तो शायद और देश के किसानों को भी एक अवसर मिलेगा कि हाँ, अगर वहां का किसान ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूं। आज मेरे सामने सबसे पहले छत्तीसगढ़ के कांकेर, जो कि आदिवासी क्षेत्र हैं, वहां के हमारे कुछ किसान भाई बहन मेरे सामने हैं। मैं सबसे पहले कांकेर के किसान भाइयों से उनकी बात, उनके अनुभव, उनकी उत्साहजनक बातें सुनना चाहता हूं। नमस्ते जी। हाँ, कांकेर के भाई बहन बताइए, किसान वहां के।
जय जोहार सर।
जय जोहार।
मैं श्री- जी मैं श्रीमती चंद्रमणि कौशिक, ग्राम पोस्ट कन्हारपुरी।
क्या, क्या शुभ नाम?
जी चंद्रमणि कौशिक सर।
चंद्रमणि जी, हाँ बताइए।
जी।
ग्राम पोस्ट कन्हारपुरी, जिला कांकेर की रहने वाली हूँ। और हम लोग पहले दो एकड़ दो एकड़ में धान लगाते थे सर, उसमें ज़्यादा हम लोग को बेनिफिट नहीं मिलता था। मतलब पंद्रह से बीस हज़ार हमको आमदनी होता था और हमारे परिवार को उसमें संतुष्टि नहीं होता था। और फिर हम लोग बाद में गांव में दस पंद्रह महिला मिल के एक समूह जोड़े, उसमें कांकेर में सीताफल बहुत अधिक, जिसे दिल्ली में शरीफा के नाम से जाना जाता है सर। और हम उसी प्रोजेक्ट पर काम करने लगे तो भी कोचिया लोग वहाँ 25 किलो सीताफल को 60-50 में हमको ठग के ले जाते थे। फिर हम लोग आत्मा कृषि आत्मा परियोजना से हम लोग जुड़े। उसके बाद हम लोग को जो पचास रुपए मिलता था उसमें हम लोग अभी सीधा सात सौ रुपये मुनाफा कमाते हैं सर। और इसी तरह हमारे साथ में अभी तीन सौ महिलाएं तीन सौ महिलाएं जुड़ी हैं और हम लोग को आत्मा परियोजना से फल तोड़ाई, ग्रेडिंग और बॉक्स में सीताफल भर के ले जाते हैं रायपुर में बेचने के लिए सर। और जो पल्प मशीन है और मेरे साथ और भी मेरे ग्रुप के साथी महिलाएं हैं, उधर पल्पिंग मशीन है सर। अरे हमारा पल्प है, हम लोग पल्प निकालने का भी काम करते हैं सर। आइसक्रीम बनाने का ट्रेनिंग दिए हैं, ये हम लोग का आइसक्रीम भी है सर। आप दूर में हो सर, नहीं तो फिर हम आपको टेस्ट भी करा लेते सर।
चंद्रमणि जी, आपकी पढ़ाई क्या हुई?
आठवीं सर।
आठवीं कक्षा थी। और आप इतना बढ़िया बोल लेती है, बीच बीच में अंग्रेजी शब्द भी बोल लेती है।
जी।
ये सीताफल भी लेके बैठी है क्या आप, कि वो बॉक्स है?
बॉक्स है सर, इसी में ले जाते हैं रायपुर, दुर्ग, भिलाई सर।
हाँ, और पहले की तुलना में आय कितनी बढ़ गई आपकी?
अभी दो गुनी हो गई है सर।
अच्छा, और जो महिलाएं आपके साथ काम कर रही है उनकी आय भी बढ़ गई होगी?
जी सर।
देखिए, मैं किसान भाइयों में ये दिखाता है कि मूल्य वृद्धि से, वैल्यू एडिशन से, जो पहले माल जैसा होता था वैसा बाजार बेचते थे तो कितना नुकसान होता था, और थोड़ा सा पैकेजिंग बदल दिया, सीताफल में और कुछ व्यवस्थाएं जोड़ दी, किसी ने आइसक्रीम बना दिया, देखिए किसानों को कितना लाभ मिलता है।
जी। जी। जी।
और इसलिए और, और उनकी आय भी बढ़ी।
जी। और
चंद्रमणि तो आठवीं कक्षा की पाठ है, कोई ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, उसके बाद भी आपने देखी कितने विश्वास के साथ बात कर रही है।
जी। जी।
आइए किसी और से भी बात करते हैं, चंद्रमणि की तरह और भी किसी का अनुभव होगा।
भैया जी प्रणाम, मैं आसाराम नेताम।
नमस्ते जी, जय जोहार।
जी प्रणाम भैया, मैं ग्राम बेवर्ती का किसान हूँ, आसाराम नेताम, कांकेर विकासखंड कांकेर।
हाँ बताइए नेताम जी।
सर, मैं जी सर, मैं पहले मेरे पिताजी के साथ चार एकड़ ज़मीन में खेती करते थे, मात्र धान का फसल। इसे सर हम लोग कृषि केवीके के संपर्क में आके और कृषि विभाग और मत्स्य विभाग में आकर समेत खेती शुरू किए, जिससे हमारा आय हुआ सर। जैसे चार एकड़ में हम साठ से सत्तर हज़ार रुपये कमाते थे और समेत खेती से जैसे मछली पालन और गाय पालन और हॉर्टिकल्चर से पौधा जो तालाब के मेड़ में जो रो, रोजगार गारंटी के तहत सर हमको सात तीन लाख रुपया सब्सिडी मिला था और उससे हमारा आय पाँच से छः लाख रुपया हुआ है।
ओहो।
जी, जिससे हमारा परिवार खुशहाल है सर।
हाँ।
और हमारे समन्वित खेती को देखकर आसपास के गांव वाले लोग भी समन्वित खेती करना चाह रहे हैं।
यानी आपने खेती के उपरांत दूध का काम किया, मछली का काम किया, गवर्नमेंट से तीन लाख रुपया मिला, आपका स्किल डेवलपमेंट हुआ, इन सब का मिला करके आपकी आय इतनी गुना बढ़ गई।
जी।
तो और भी किसान आपको पूछने आते हैं क्या, सीखने आते हैं क्या अगल बगल के?
सीख जी सीखने आते हैं, सात से आठ गांव वाले सब सीखने आ रहे हैं, लगभग सत्तर से अस्सी किसान आ चुके हैं सर।
उनको फायदा हुआ?
जी, फायदा हो रहा है सर।
देखिए, यही सबसे बड़ा काम नेताम जी आपने किया है और मैं मानता हूं कि आपका प्रयास यही हमारे यहां कहते हैं ना, बहुत हाथों से जब काम होता है तो बड़ा परिणाम आता है।
जी।
चलिए और भी किसी से सुनेंगे, आपके इलाके में कौन है?
सर प्रणाम। सर मेरा नाम चित्रसेन सर मेरा नाम चित्रसेन सोनकर, ग्राम लारगांव, जिला कांकेर का किसान हूँ सर।
नमस्ते जी।
सर पहले मेरे पास सात एकड़ ज़मीन है सर, जिसमें धान का एक फसल का खेती करते थे सर। एक एकड़ सिंचित था सर उस समय।
हम्म।
तो कृषि विज्ञान केंद्र के मार्गदर्शन में सर अपने गांव में तीस किसानों को सर आठ सिंचाई पंप मिला, जिससे लगभग लगभग पैंतालीस एकड़ सिंचित एरिया हो गया सर।
ओहो।
जी सर। उसमें सर मक्का और सब्जी का खूब उत्पादन लेने लगे सर। उस समय अपन मोटरसाइकिल से ले जाते सर, बाजार जाते थे।
हम्म।
और अपने गांव में अभी तीन लोडिंग ऑटो हो गए सर, जिससे बाजार जा, जा रहे हैं सर। प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के अंतर्गत चार एकड़ में ड्रिप लगाए सर अपन, जिससे उत्पादन अपना सर तीन गुना हो गया।
ड्रिप ड्रिप कितना समय हो गया? ड्रिप लगाए कितना समय हो गया?
ये 2015 में लगाया हूँ सर।
और सरकार की तरफ से कितना पैसा मिला?
सत्तर परसेंट मिला सर सब्सिडी।
अच्छा, लेकिन आप अब इसको बराबर ड्रिप चल रहा है कि उसमें भी अब गड़बड़ हो रहा है?
नहीं सर, बराबर चल रहा है सर। इस साल खूब फसल लगाया था सर, तरबूज लगाया था सर, डेढ़ एकड़ में डेढ़ लाख का हुआ सर।
तरबूज?
जी सर।
हाँ, तो कहाँ बेचते हैं सब?
जी सर वो धमतरी मंडी ले गए सर, आधा वो चौबीस टन कुछ निकला सर, तो आधा मंडी ले गए।
अच्छा, धमतरी में जाता है माल सारा।
जी। और कांकेर इधर आसपास के बाजार में
तो पहले पहले कितना कमाते थे, अब कितना कमाते हो आप?
सर असिंचित भूमि में सर अपने पास एक लाख बीस हजार कुछ हो जाता था सर पहले, अभी छः सात लाख रुपए हो जा रहे हैं सर आमदनी साल भर का।
हाँ, मतलब मैं तो दो गुने की बात करता हूं, आपने दो तीन साल के अंदर छह सात गुना कर दिया।
जी
वाह, देखिए ये ताकत पड़ी हुई है। और इसलिए मैं समझता हूं कि छोटा सा प्रयास मेरे देश भर के किसान भाई सुन रहे हैं। देखिए सोनकर जी जैसे बिल्कुल छोटा जमीन का टुकड़ा है, कितना बड़ा काम करके दिया है। आइए मैं किसी और से भी बात करना चाहूंगा क्योंकि बड़े उत्साही अनुभव हैं छत्तीसगढ़ के कांकेर के।
नमस्कार देश के प्रधानमंत्री जी, साहेब बंदगी, जय जोहार। मेरा नाम चोहाराम साहू।
जय जोहार, जय जोहार साहब की बंदगी।
जय जय जोहार, जय जोहार।
जी।
मेरा नाम चोहाराम साहू, मैं ग्राम चोरभट्टी, विकासखंड कुरुद, धमतरी जिला का किसान हूँ सर। मैं ई नाम के नाम से मैं धान विक्रय करने के लिए मंडी में पहले ले जाता था सर, तो व्यापारियों के द्वारा मतलब बोली लगाता था, उसमें बहुत कम रेट मिलता था सर। आपकी योजना से मेरे को जो बोली लगता है व्यापारी द्वारा कंप्यूटर से, उसमें मेरे को पहले जो बोली धान बेचता था उसमें साठ सत्तर हजार का आमदनी होता था सर। और अभी जो धान बेच रहा हूँ कंप्यूटर ई नाम के माध्यम से, उसमें मेरे को एक लाख पच्चीस।
तो ये आप मोबाइल फोन या कंप्यूटर का उपयोग करते हैं और उससे आप इतना बड़ा प्राप्त कर सकते हैं, यानी बिचौलिए गए, आपको एक बाजार बड़ा मिल गया और उसका परिणाम यह हुआ है कि आपने इतना बड़ा परिवर्तन लिया। मैं साहू जी को सचमुच में बहुत बधाई देता हूं, उन्होंने टेक्नोलॉजी का उपयोग किया। एक तो मैं श्री चित्रसेन सोनकर जी को ड्रिप इरिगेशन को अपनाने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। किसानों को खेत की सिंचाई में परेशानी न हो, हर खेत को पानी मिले, पर ड्रॉप मोर क्रॉप, यानी कम पानी, बूंद बूंद पानी से हम फसल पैदा करें। और मैं हमेशा से किसानों को टपक सिंचाई या ड्रिप इरिगेशन को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करता रहा हूं। उससे मेहनत भी कम हो जाती है, खर्चा भी कम हो जाता है, उत्पादन भी ज्यादा हो जाता है। आज कृषि सिंचाई योजना को मिशन मोड में लागू किया जा रहा है और आज करीब 30 लाख हेक्टेयर जमीन सिंचाई के अंतर्गत नई जोड़ी गई है। किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए बहुत दूर नहीं जाना पड़े, किसान के पास ऐसी व्यवस्था हो जो उसे देश के किसी भी मार्केट से कनेक्ट कर दें। इसके लिए राष्ट्रीय कृषि बाजार ई नाम की शुरुआत की गई है। गांव की स्थानीय मंडियों को होलसेल मार्केट से जोड़ने का काम हुआ है। पिछले चार वर्षों में इनाम के तहत करीब करीब पौने दो सौ करोड़ की राशि से राज्यों की साढ़े पांच सौ से रेगुलेटेड थोक मंडियों को इस ई प्लेटफॉर्म से जोड़ दिया गया है। इस पोर्टल पर आज 100 लाख से अधिक किसान और करीब एक लाख दस हजार व्यापारी अपना पंजीकरण करवा चुके हैं, रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं। इसे और ले, आगे ले जाने के लिए ग्रामीण रिटेल एग्रीकल्चर मार्केट यानी ग्राम के तहत सरकार देश के बाईस हजार ग्रामीण हाटों को जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ अपग्रेड करने पर काम कर रही है। सरकार की कोशिश है कि अपने खेत के पांच छह किलोमीटर के दायरे में किसान के पास ऐसी व्यवस्था हो जो उसे देश के किसी भी मार्केट से जोड़ सके। आइए हम मध्य प्रदेश चलते हैं। झाबुआ मेरा बड़ा पुराना क्षेत्र, परिचित क्षेत्र रहा है। जब भी हम दाहोद जाते थे तो झाबुआ के लोगों को जरूर मिलते थे। तो मैं झाबुआ के भाइयों बहनों से बात करना चाहूंगा। नमस्ते जी। नमस्ते। हाँ बताइए।
मेरा नाम संपा निनामा, मेरा गांव का नाम धमोई और मैं
बैठिए बैठिए चंपा जी बैठिए। हाँ हाँ बैठ के बताइए, ये हाथ में क्या लगे आई हो?
बैठ जाए, बैठ जाए।
हाँ जी, ये कड़कनाथ में मेरे घर से लेके आई साहब।
हाँ।
हाँ, कड़क कड़कनाथ बसे मैंने घर पे पाल रखा और हमारे गांव में एक योजना आई, पहले मैं दाड़की जाती थी, अहमदाबाद दाहोद मैंने खूब दाड़की करी साहब।
हाँ। हाँ।
तो बसा बसी इसने पाले, फिर हमारा साहब आया तो हमने एक योजना बताई कि, कि कड़कनाथ बसे चालीस बसे मेरे को दिए और साथ में खाने पीने के दिए, दवाई दी,
तो अभी कितने कड़कनाथ हैं आपके पास?
पोषण करके बड़े करे। अभी मेरे पास बीस एक है साहब, सब बिक गए और अंडे भी अभी।
अच्छा, તમને તો બધા તમને બાજવા તમને જાંબા વાળાને તો ગુજરાતી બોલતા આવડતું હોય છે ને?
<laughs> આવડે ને साहब, गुजराती बोलते भी आवड़े।
हाँ।
<laughs> सही है साहब।
हाँ।
और ये कड़कनाथ हमने जब पाले, जब से हमारा पोजीशन, हमारी लड़कियां पांच लड़कियां हैं तो बहुत अच्छी पढ़ाई कर रही और आवक भी हमारी बढ़ गई और खाने पीने के हम, हम
अरे वाह, कितनी आवक हो गई? हाँ चंपा जी, कितनी आवक हो गई आपकी?
हमारी आ- एक लाख की आवक हो गई साहब एक साल में।
अरे वाह, वो तो लग रहा है आपने इतने गहने
हजार बारह सौ में हमारा कड़कनाथ बिक रहे।
इतने गहने पहने हैं तो लगता है कि आपकी आवक बढ़ गई है।
तो पहले हम दाड़की जाते थे, हमारी जिंदगी बदल गई साहब।
हाँ।
अभी हमारे कड़कनाथ हमारे हाथ में आ गए तो हम यही धंधे कर रहे और जमीन नहीं है हमारे पास,
हाँ। अच्छा, गांव में और कितने लोग हैं जो कड़कनाथ के व्यापार में लगे हैं?
कम है।
और और है और हमारे गाँव वाली महिला गरीब महिला है नहीं वो भी इसको भी मैंने समझाया।
अच्छा।
समूह का ग्रुप है वो भी महिला घर घर कड़कनाथ पाल रहे हम।
कितने कितने हैं आपके ग्रुप में बहनें?
मेरे ग्रुप में उन पचास गाँव है।
हम्म।
पारा संकुल पारा झाबुआ जिला पारा।
अच्छा। हाँ हाँ।
उन सम, समूह का ग्रुप है।
चलिए और भी किसी से बात करेंगे जरा आज।
नमस्ते सर, मैं नेहा राठौर। सर मेरे पास एक हेक्टेयर ज़मीन है, उसमें हम लोग पहले टमाटर लगाते थे तो उत्पादन बहुत कम होता था, लेकिन फिर इस योजना के बारे में पता लगा, ड्रिप सर हमने ड्रिप लगाई तो उसके बाद हमारी सर टमाटर की पैदावार बढ़ गई और क्वालिटी भी बढ़ गई। सर पहले पाँच क्विंटल होता था, लेकिन अब पाँच सौ क्विंटल होता था, अब आठ सौ क्विंटल होता है।
पाँच से पाँच सौ?
नहीं सर, पाँच सौ क्विंटल होता था, अब आठ सौ क्विंटल होता है।
आठ सौ क्विंटल हो रहा है। हाँ हाँ।
हाँ सर, तो इसमें सर हमको बहुत बेनिफिट मिलता है, मतलब ड्रिप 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 से सर पानी भी बचता है और सर खरपतवार भी नहीं होता है, उर्वरक भी कम लगता था, पहले छः छः बोरी लगता था तो अब तीन बोरी लगता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो नेहा जी आप आपको ये कृषि में कैसे इतना रुचि हो गई? कैसे आप इस काम में लग गई?
सर अ, सुना था इसके बारे में तो सर हम लोग हमने गए और इस योजना का पता किया तो सर फिर सर से बात हुई तो हो गया सर।
तो आपकी पढ़ाई क्या हुई नेहा जी?
सर मैंने ग्रेजुएशन किया है।
अच्छा आप खेती में लग गई।
हाँ सर।
देखिए हमारे किसान कैसा बदलाव ला रहे हैं, वे आधुनिक कृषि कर रहे हैं, वो मुर्गी पालन कर रहे हैं, वो कड़कनाथ से रुपये कमा रहे हैं, लोगों को कड़कनाथ से जोड़ रहे हैं। नेहा जैसी बेटियाँ ग्रेजुएट होने के बाद भी कृषि में जाने का मन करता है। ये अपने आप में बहुत बड़ी प्रेरक बात है। आइए और भी कुछ से सुनना चाहूँगा मैं।
सर नमस्ते।
नमस्ते जी।
सर मेरा ना मेरा नाम राजू अटीला है। मैं झाबुआ जिले के ग्राम गौसर का रहने वाला हूँ।
तो राजू राजू तुम्हारी शादी गुजरात में हुई है कि मध्य प्रदेश में हुई है?
मैं एक आदिवासी किसान हूँ सर। मध्य प्रदेश में हुई है सर।
अच्छा, क्योंकि ये हतीला लोग जो होते हैं वो ज्यादातर गुजरात में शादी करते हैं।
सर मेरी तो मध्य प्रदेश में हुई है सर।
अच्छा बताइए।
सर मैं एक आदिवासी किसान हूँ।
जी।
सर मेरे परिवार में ढाई हेक्टेयर ज़मीन है और मैं सर ढाई हेक्टेयर ज़मीन है सर। मैं और ग्रेजु ग्रेजुएट मैंने किया है सर।
अच्छा।
और फिर भी मुझे नौकरी नहीं मिली सर। मैं बेरोज़गार था।
सर तभी मुझे सर कस्टम हायरिंग योजना का पता चला और मैं सर चौदह लाख का प्रोजेक्ट लिया और पचास पचास परसेंट मुझे सब्सिडी मिली सर।
ओ। हम्म हम्म।
उसी से सर मैंने उसी से सर मैंने यंत्र खरीदे और उसी उसी से मैंने यंत्र खरीदे, tractor, cultivator, rotavator, trolley, seed drill, thresher आदि यंत्र खरीद कर मैंने मेरे ही गांव में मैंने
जितने जितने नाम हतीला जी आपको आते हैं, मुझे नहीं आते।
<laughs> जी सर सर मेरे ही गांव में मैंने केंद्र की स्थापना की और हर कोई किसान तो खरीद नहीं सकता है सर, मैं यंत्र बहुत महंगे हैं सर।
हाँ। हाँ।
तो पहले किसान बैलों से खेती करते थे, अब मैं उन्हीं यंत्रों को आसपास में मेरे चार पांच गांव में नए यंत्रों से खेती करने सिखा रहा हूँ और मैंने किराए से चलाया है सर।
तो सब किसानों को फायदा होता होगा, ये सब टेक्नोलॉजी ले आए, उसका आपका मशीनीकरण किया और टेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर में जितनी ज्यादा आती है फायदा होता है, लोगों को अनुभव हो रहा है, अभी फायदा हो रहा है सबको?
तो प्रतिवर्ष सर जी सर हो रहा है सर, प्रतिवर्ष सर 25 से 30 परसेंट फायदा हो रहा है सर।
अच्छा, आपको कितना, खुद को कितनी कमाई हुई?
और किसानों की मुझे सर इन्हीं लगभग दो सालों में सर मुझे आठ लगभग आठ लाख का मुनाफा मिला है सर।
अच्छा, पहले आप नौकरी खोज रहे थे, नौकरी मिली नहीं, तो आप अपने पैरों पे खड़े हो गए।
हाँ, नौकरी मिली नहीं सर।
अब मुझे बताइए, आपको नौकरी मिलती तो अच्छा होता कि ये काम किया वो अच्छा हुआ?
जी सर। सर ये काम किया तो अच्छा मिला सर कि सर
अच्छा, बच्चों को पढ़ाते हो?
जब नौकरी मेरे लिए थी और ये आसपास मेरे भाइयों के लिए भी सुविधा हो गई सर।
देखिए, आप स्वयं ग्रेजुएट हैं, बच्चों को पढ़ाते हो?
अभी तो सर छोटे हैं बच्चे, साढ़े तीन साल की लड़की है मेरी सर।
अच्छा, हाँ,
जी सर।
चलिए और भी किसी से सुनेंगे।
सर मेरा नाम रमेश भाई परमार है।
हाँ, नमस्ते।
सर नमस्ते, मेरा नाम मुकेश खपेड़, झाबुआ का भगौर गांव का रहने वाला हूं सर। मैं एक गरीब किसान हूं सर, आदिवासी क्षेत्र से। और मैंने सर पहले मैं खेती मजदूरी करता था, अहमदाबाद भी काम गया था सर। इसके बाद मैंने सर 2014 में मुझे कस्टम हायरिंग केंद्र मैंने भी लिया है सर। और मैंने सर आपकी सरकार ने मुझे छः लाख पच्चीस हजार का अनुदान दिया है सर। मैंने इसी पैसे से tractor, trolley, cultivator, seed drill, plough, rotavator सभी साधन लिए सर। मैंने सर साधन लाने के बाद मैं 120 से 150 किसानों के बीच में काम करता हूँ आठ गांव में सर। सर मैंने पहले ही जो ये यंत्र थे कभी नहीं देखे थे सर कि ये क्या है सर, रोटावेटर वगैरह ये क्या है, प्लाव क्या है। तो मैंने सर मोहल्ला बैठक के माध्यम से लोगों को बताया सर। और मैंने मेरे खर्चे से रोटावेटर ये मशीन क्या है, बोले ये लाए तो ये क्या है, तो मैंने सर किसानों को बताया सर, आठ दस किसानों को बताया। और मेरे पैसे से मैंने डीजल लगा के मैंने बाहर से मैंने मंगाया रोटावेटर, मुझे भी चलाना नहीं आता था। तो फिर सर उन्होंने चला के दिखाया, डेढ़ दो घंटा चलाया। तो सर लोगों ने देखा उस खेतों में कि इसमें खरपतवार भी खत्म हो गए, जो छोटे छोटे बेर होते हैं कांटेले झाड़ी वगैरह ये भी खत्म हो गए, बखर पाटा लगाना नहीं पड़ेगा, इसमें समतल बिल्कुल हो गया, बहुत अच्छे से लगा। लोगों ने ये सर देखा तो मैंने आठ सौ रुपये प्रति घंटा के हिसाब से फिर चलाया। तो सर जैसे ही वहां से प्रचलन हुआ तो सर मुझे बहुत फायदा हुआ, ढाई सौ घंटा एक साथ में चला सर उसी सीजन में रोटावेटर।
कितना कमाते हो अब?
फिर सर सर मेरा पहले तो चालीस हजार वार्षिक आई थी सर, अभी मैंने साढ़े तीन साल में मैंने साढ़े दस लाख रुपए कमाया सर।
अरे वाह! हाँ।
उन्हीं हाँ उसी पैसे से मैंने सर आ, मेरा पर्सनल लेन देन था वो मैंने आ, करा सर, मेरी जमीन भी गिरवे रखी थी वो मैंने छुड़वाया सर। और सर इन्हीं पैसे से मैंने बैंक किस्त भी भर रहा हूँ सर। और सर मैंने पैसे बचा के मैंने अपने से अपने क्षेत्र में नए यंत्र भी खरीदे सर, रेज बैंड प्लांटर और उबड़ खाबड़ जमीन थी उसको जमीन लेवलर करने के सुपड़ी वगैरह ये भी खरीदा सर मैंने।
अरे वाह!
तो पहले पुरानी पद्धति से खेती होती थी सर, तो अब सर नई तकनीक से होने लगी, सड़ जाती थी गल जाती थी, पर रेज बैंड प्लांटर हो क्या ऊपरी ऐसे करके ऊपरी
हाँ।
बेड
भाग में खेती होती थी, पानी आराम से निकासी हो जाती थी। तो सर पर बीघा बीघा के हिसाब से देखे तो सर साढ़े तीन कुंटल पकता था सर, तो साढ़े पांच कुंटल पका सर। ये मैंने मैंने खुद देखा सर।
चलिए मैं झाबुआ झाबुआ के सभी भाइयों बहनों को बधाई देता हूं। मुझे ये देख करके खुशी हो रही है कि हमारी चंपा जी हो कड़कनाथ की फार्मिंग कर अपनी आय बढ़ाने में सक्षम हुई है।
जी सर।
इससे आपके आसपास के गांवों के लोगों में भी मुर्गी पालन के लिए प्रेरित हुए होंगे। आज सरकार पशुधन, डेयरी, पोल्ट्री और मछली पालन को किसान की आमदनी बढ़ाने के स्रोत के रूप में देख रही है, इन्हें बढ़ावा दे रही है। और इसी का परिणाम है कि पिछले चार वर्षों में मुर्गी पालन के तहत अंडे के उत्पादन में भी 25 प्रतिशत से अधिक की बढ़ोतरी हुई है। ये अच्छी बात है कि आज हमारा किसान अपनी मेहनत में आधुनिक मशीनों और उपकरणों को भी जोड़ रहा है और इसका लाभ अपने आसपास के गांवों में भी पहुंच रहा है। देखिए, मैं गुजरात में दाहोद जिले में बहुत आता था, जब मैं राजनीति में नहीं था तब भी बहुत वहां काम करता था, तो झाबुआ जिले में मेरा आना जाना बहुत सहज हुआ करता था।
बस में आते थे और कभी-कभी तो दो-दो तीन घंटे बस नहीं आती थी तो घंटों तक वहाँ बैठे रहते थे। और मैंने वहाँ के किसानों की दुर्दशा देखी हुई है। झाबुआ के किसानों की हालत मैं उस समय देखता था। सारे आदिवासी जीवन ज़्यादातर रोड का काम करने के लिए गुजरात चले जाते थे, मजदूरी करके काम करते थे। आज मैं जब सुन रहा था, मैं मेरे मन को इतनी प्रसन्नता हुई क्योंकि जिस इलाके से मैं परिचित हूँ, जहाँ के लोगों से मैं परिचित हूँ, और उनके मुंह से जब ये सफलता की गाथाएं सुनता हूँ, इतना आनंद हो रहा है, इतना आनंद हो रहा है। मैं सचमुच आप सबको बहुत बधाई देता हूँ। आइए हम महाराष्ट्र चलते हैं।
नमस्कार सर।
नमस्ते जी।
मैं दिलीप नाफड़े, जय सरदार शेतकरी उत्पादक कंपनी मलकापुर से आपका अभिवादन करता हूँ। सर, पहले कुछ साल पहले हमें किसानों के लिए बहुत सारी समस्या थी और उचित दाम में खाद, उचित खाद नहीं मिलता था। दलालों से हम तंग आ चुके थे। बैंक का कर्जा भी नियमित नहीं मिलता था। ऐसी समस्या हमारी थी। उसी समस्या से लेके हमने, हमें मालूमात हुआ एस से किसान संगठन के बारे में, तो हमने एस से मालूमात लेके एक किसानों का, हजार से ज़्यादा किसानों का एक संगठन किया और एक हज़ार किसानों का एक किसान जय सरदार किसान उत्पादक कंपनी का रजिस्ट्रेशन किया। उसके बाद में सर हमने वो किसानों से एक हज़ार रुपये शेयर्स हमने जमा किए। एक हज़ार रुपये शेयर्स उनके जमा करने के बाद हमारे दस लाख रुपए जमा हुए। हमारे दस लाख रुपए जमा होने के बाद एस नई दिल्ली ने हमें दस लाख रुपए इक्विटी गारंटी दिए। ऐसे हमारे पास बीस लाख रुपए हमारे किसान संगठन के पास हमारे खुद के जमा हुए। और वो होने के बाद हमने F W W B Ahmedabad, friends of women world bank in Ahmedabad से पैंतीस लाख रुपए का लोन लिया और वो लोन लेके हमने हमारा कारोबार आगे बढ़ाया। वो कारोबार आगे बढ़ाते वक्त हमने शुरू में सॉइल टेस्टिंग से ज़्यादा काम करने का ख्याल लिया, सॉइल टेस्टिंग किया, उससे हमारे ख्याल में आया हमारे बहुत सारे किसान जो हमारे खेती में जो खाद की गरज नहीं है वो डालते थे, उसमें उसका उनका खर्चा बढ़ता था। और सॉइल टेस्टिंग करने के बाद हमारे ख्याल में आया कि जिस खेती में पोटैश की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी वहाँ पोटैश डाल रहे हैं, आठ सौ रुपये का एक बैग एक एकड़ में जा रहा, उसमें आठ सौ रुपये की हमारी सॉइल टेस्टिंग से बचत हो गई है और उन्हें मालूमात भी हो गई है कि ये खेती में हमें क्या लगाना है, कौन सा खाद देना है। ये बहुत बड़ा काम हमें वो सॉइल टेस्टिंग के इससे वहाँ हो गया है।
दिलीप भाव, दिलीप भाव, तुमची सगळी मंडळी टोळीना माझे नमस्कार।
सर जी, इसके बाद नमस्कार, नमस्कार साहेब।
कमाल केला आहे तुम्ही सगळ्यांनी।
सर।
आइए किसी और से भी बात करें जरा।
नम आदरणीय प्रधानमंत्री जी नमस्कार। मी अनिता योगेश माळगे बोरामणी सोलापूरहून बोलते। महाराष्ट्र स्पर्धाक्षम कृषि विकास प्रकल्प और आत्मा की तरफ से हमने पूरा महारा यशस्विनी एग्रो प्रोड्यूसर कंपनी डाले हैं और ये एफपीओ महाराष्ट्र में से first woman farmer producer company है और हमारे कंपनी में पाँच सौ पंचासी महिला है सर। और हमारे यहाँ हमारा शेयर भाग भांडवल चार लाख बहत्तर हजार है हजार था और एमएससीपी के तरफ से हमको साढ़े तेरह लाख का अनुदान मिला। इस वजह से हमारे यहाँ मेजर क्रॉप तूर है सर और वो तूर पर अभ्यास करके हमने क्लीनिंग ग्रेडिंग मशीन और दाल मिल का प्रोजेक्ट बनाया और इस प्रोजेक्ट के वजह से हमारे महिलाओं को काम मिला और शेतकरियों को जो उत्पन्न है वो डबल हो गया सर। और तूर जो दाल है सर, हम दाल बनकर Farmer टू कंज्यूमर डायरेक्ट बेचते हैं सर और कंपनी के ब्रांड से बेचते हैं।
काय काय नाव काय तुमचे?
अनिता योगेश माळगे।
वाह।
दाल बेचते हैं और हमने केवी के सोलापुर की तरफ से सर हमको टेक्निकल सपोर्ट मिला और बीडीएन सात सौ अकरा जो वैरायटी है सर तूर का, इस तूर की वजह से किसान लोगों का जो शुरू में चार क्विंटल पर पर एकड़ चार क्विंटल जो मिलता था, अभी बीडीएन सात सौ ग्यारह और केवीके के टेक्निकल सपोर्ट की वजह से आठ से दस क्विंटल बढ़ा है सर उत्पन्न। इसलिए Farmer को भी उत्पादन बढ़ा।
देखिए, किसी जमाने में, किसी जमाने में हमारा सोलापुर हमारे बुनकरों की जो हस्तकला कारीगरी है उसके कारण प्रसिद्ध हुआ करता था और आज आप लोगों ने एक कोऑपरेटिव मूवमेंट को किसान के साथ जोड़ करके जो नए नए आयाम को छुआ है, देश भर के किसान, सोलापुर के मेरे किसान भाइयों बहनों को सुन रहे हैं, ये बहुत खुशी की बात है कि अब किसान, किसान उत्पादक समूह एफपीओ, Farmer प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाकर संगठित रूप में कार्य कर रहे हैं, जिससे कृषि से जुड़े सामान इनको कम कीमत पर मिलते हैं एवं संगठित रूप से कार्य करने पर इनको उपज के मार्केटिंग में भी मदद मिलती है।
हम्म।
गत चार वर्षों में 500 से अधिक किसान उत्पादक संगठनों का गठन हुआ है। वर्ष 2018 में बजट में केंद्र सरकार ने किसान उत्पादक कंपनी को कोऑपरेटिव की तरह इनकम टैक्स में, आयकर में छूट प्रदान की है, ताकि किसान भाई संगठित होकर के अपनी कमाई में बढ़ोतरी कर सके। तो मैं सोलापुर के ये कोऑपरेटिव मूवमेंट को, फेडरेशन के लिए सचमुच में बधाई देता हूं और देश के किसान भी सोलापुर के किसान से कुछ न कुछ जरूर सीखेंगे। आइए हम कर्नाटक चलते हैं।
कर्नाटक कृषि विकास केंद्र में आइए।
ಮಾತಾಡಿ.
ಸರ್ ನಮಸ್ಕಾರ, ನನ್ನ ಹೆಸರು ಜಯರಾಮ್ ಅಂತ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು.
नमस्कार।
ನಮಸ್ಕಾರ, ಜಯರಾಮ್ ಅಂತ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಮಾಗಡಿ ತಾಲೂಕು ಕುದುರವಳ್ಳಿ ಬೆಟ್ಟಳ್ಳಿ ಗ್ರಾಮದವನು. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಒಂದು ಐದು ಎಕರೆ ಜಮೀನಿದೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ತೆಂಗು, ಮಾವು, ಅಡಿಕೆ, ತರಕಾರಿ ಇತ್ಯಾದಿ ಬೆಳೆಗಳನ್ನು ಬೆಳೀತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ನಮಗೆ ಇದುವರೆಗೂ ಮಣ್ಣು ಆರೋಗ್ಯದ ಬಗ್ಗೆ ಏನೂ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಈ ಎರಡು ಸಾವಿರದ ಹದಿನಾರನೇ ಇಸ್ವಿಯಲ್ಲಿ ಕೃಷಿ ಇಲಾಖೆ ವತಿಯಿಂದ ನಮ್ಮ ಮಣ್ಣಿನ ಆರೋಗ್ಯದ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳುವಳಿಕೆ ಮೂಡಿಸಿದ್ರು. ಅದರಲ್ಲಿ ಮ ಬೆಳೆಗಳು ಬೇಕಾದ ಏನು
ये आपके टेबल पे इतने बढ़िया बढ़िया फल दिख रहे हैं, ये आपके परिश्रम के ये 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 दर्शन करा रहे हैं, कितनी बड़ी बड़ी साइज के फल आपने बनाए हैं।
न- प्रणाम सर। हाँ सर।
आप जरा ट्रांसलेशन कीजिए, क्या बता रहे थे जयराम जी?
प्रणाम सर, प्रणाम से सर, अ, नमस्कार सर, मैं इनका हिंदी में अनुवाद करूंगा। जयराम जी बेटहली गांव से हैं, रामनगर जिले में है सर। इनका छः एकड़ सिंचित भूमि है। बागवानी खेती करते थे सर, सब्जियां और फलों की। अ, उर्वरक ज़्यादा यूज़ करते थे सर, इसी के वजह से लागत ज़्यादा था, अ, आय कम था। इन्होंने 2016 में सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम का जानकारी मिला सर। जब मिट्टी का परीक्षा करवाया तब पता लगा कि इनका ज़मीन के मिट्टी में पोषक तत्व का कमी है, ये पता लगा सर। आगे जयराम जी बताएंगे सर क्या किया उन्होंने।
हाँ,
ಮಣ್ಣು ಪರೀಕ್ಷೆ ಕಾರ್ಡ್ ಬಂದ ನಂತರ ನಮ್ಮ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಪೊಟ್ಯಾಶು, ಜಿಂಕು, ಬೋರಾನ್ ಕೊರತೆ ಇದೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಯಿತು. ಅದನ್ನ ಆ ಒಂದು ಇದನ್ನ ಕೆ ವಿ ಕೆ ಅವರ ಒಂದು ಇದ್ರ ಪ್ರಕಾರ ನಾವು ಅದನ್ನ ಬಳಸಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಇತ್ತೀಚೆಗೆ ನಮ್ಮ ಬೆ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಉತ್ಕೃಷ್ಟವಾದ ಬೆಳೆ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ಆದಾಯ ಈ ಇಳುವರಿ ಚ- ಜಾಸ್ತಿ ಬರ್ತಾ ಇದೆ, ಆದಾಯನೂ ಜಾಸ್ತಿ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಅಂತ ಹೇಳಕ್ಕೆ.
सही मात्रा में उर्वरक इस्तेमाल करने के बाद इनका उपज बढ़ गया है सर, खर्चा में कमी आ, आया है, इसलिए इनका मुनाफा ज़्यादा हो गया है सर।
हाँ बताइए।
इनका कहना है कि उन पहले चार लाख खर्चा करते थे, आय मिलता था पाँच लाख, अभी इसी चार लाख में सात लाख मिल रहा है सर।
वाह, आइए और कौन बताएंगे?
सर ये खुद ये
हाँ
कमला जी।
ನಮಸ್ತೆ ಸರ್.
नमस्ते।
ನನ್ನ ಹೆಸರು ಕಮಲಮ್ಮ ಅಂತ, ಮಾಯಗಾನಹಳ್ಳಿ ಗ್ರಾಮ, ರಾಮನಗರ ತಾಲೂಕು, ರಾಮನಗರ ಜಿಲ್ಲೆ. ನಾನು ಪ್ರಗತಿಪರ ರೈತ ಮಹಿಳೆ.
ನಮಸ್ತೆ ಕಮಲಮ್ಮ.
ನಮಸ್ತೆ. ನಮಸ್ತೆ ಸರ್.
ಅಮ್ಮ, ನೀವು ಹೇಗಿದ್ದೀರಿ?
ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀವಿ ಸರ್.
ನಿಮ್ಮ ಊರಿನಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕ್ಷೇಮವಾಗಿದ್ದೀರಿ?
ಹಾ, ಎಲ್ಲರೂ ಕ್ಷೇಮ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ ಸರ್.
हाँ बताइए।
ಸರ್, ನಾನು ನಮ್ಮ ಜಮೀನಲ್ಲಿ ಹತ್ತು ಎಕರೆ ಜಮೀನಿದೆ ನಮ್ಮದು. ಸಮಗ್ರ ಕೃಷಿ ಬೇಸಾಯ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ನಾನು. ನನಗೆ ಫಸ್ಟು ಮಣ್ಣನ್ನು ಇದು ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ. ಆಮೇಲೆ ಕೆ ವಿ ಕೆ ಅಗ್ರಿಕಲ್ಚರ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟಿಂದ ಮಾಹಿತಿ ತಿಳ್ಕೊಂಡು ಹೆಲ್ತ್ ಕಾರ್ಡು ನಮಗೆ ಕಾರ್ಡ್ ಕೊಟ್ಟರು. ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಆಮೇಲೆ ತಿಳಿದ ಮೇಲೆ ನಾವು ಏನೇನು ಹಾಕ್ಬೇಕು ಅನ್ನೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾಹಿತಿ ತಿ- ಗೊತ್ತಾದ್ಮೇಲೆ ಫಸ್ಟು ನಾನು ಯೂರಿಯಾ ಡಿ ಎ ಪಿ ಜಾಸ್ತಿ ಯಥೇಚ್ಛವಾಗಿ ಹಾಕ್ತಾಯಿದ್ದೆ. ಇವಾಗ ತಿಳ್ಕೊಂಡ್ಮೇಲೆ ಜಿಂಕು, ಬೋರನ್ನು, ಜಿಪ್ಸಮು, ಆಮೇಲೆ ಎರೆಹುಳ ಘಟಕಗಳು ನಾನೇ ನೇರವಾಗಿ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಮಾರುಕಟ್ಟೆ ಮುಖಾಂತರ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನಾನೇನೆ ನಮ್ಮ ತೋಟಗಳಿಗೆ ಗೊಬ್ಬರ ಜಾಸ್ತಿ ಹಾಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ.
सर कमलम्मा जी ये कह रहे हैं कि इनके पास दस एकड़ का सिंचित भूमि है सर, बहुत सारे फसलें करते थे लेकिन आय कम था सर. यही कारण था कि मिट्टी का परीक्षण नहीं करवाता, रासायनिक उर्वरक ज़्यादा यूज़ करते थे सर, जी डीएपी वगैरह बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे. जब उनको सॉइल हेल्थ कार्ड का योजना के बारे में पता चला, सॉइल टेस्टिंग करवाया इन्होंने केवीके और डिपार्टमेंट में, तब इनको पता चला सर इनका ज़मीन में अ, सूक्ष्म पोषक तत्व का कमी है सर. बोरान अ, जस्ता और मैंगनीज जैसे अ, उर्वरक यूज़ किया और उनका पास अभी वर्मी कंपोस्टिंग है सर सारे जैविक अ, खाद का भी वो कर रही है सर. इसी के वजह से इनका उपज ज़्यादा हो गया आय में बहुत वृद्धि आ गई है सर. इनका पास अभी कह रहे हैं कि 10 लाख तक आय आ रहा है साल में.
वाह, और भी कोई बात करना चाहते हैं?
ಹಾಂ.
ज्ञानमूर्ति.
ನಮಸ್ತೆ ಸರ್, ಜ್ಞಾನಮೂರ್ತಿ, ನಾಗಶೆಟ್ಟಹಳ್ಳಿ, ಮಾಗಡಿ ತಾಲೂಕು, ರಾಮನಗರ ಜಿಲ್ಲೆ. ನನಗೆ ಮೂರುವರೆ ಎಕರೆ ಜ ನಮ್ಮ
ನಮಸ್ಕಾರ ಜ್ಞಾನ್ ಮೂರ್ತಿ ಜಿ ನೀವು ಹೇಗಿದ್ದೀರಿ?
ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀವಿ ಸ್ವಾಮಿ.
ನಿಮ್ಮ ಕೃಷಿ ಕೆಲಸಗಳು ಹೇಗಿವೆ?
ಚೆನ್ನಾಗಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ನನಗೆ ಮೂರುವರೆ ಎಕರೆ ಜಮೀನಿದೆ. ನಾನು ಒಣ ಬೇಸಾಯ ಮಾಡೋದು. ನಮಗೆ ಎರಡು ಸಾವಿರದ ಹದಿನಾರರಾಗೆ ಕೃಷಿ ಇಲಾಖೆಯಿಂದ ಭೀಮಾ ಫಸಲ ಯೋಜನೆಯಡಿ ಇನ್ಸೂರೆನ್ಸ್ ಬೆಳೆ ವಿಮೆ ಕಟ್ಟಿದ್ದು. ತೋಟಗಾರಿಕೆ ವತಿಯಿಂದ ನಮಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಟ್ಟು ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿದರು ನಮಗೆ ಎರಡು ಸಾವಿರದ ಅವಾಗ ಮಳೆ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು ಬೆಳೆ ನಷ್ಟ ಆಯಿತು ಎರಡು ಸಾವಿರದ ಹದಿನೇಳರಾಗೆ ನಮಗೆ ಬೆಳೆ ವಿಮೆ ದುಡ್ಡು ಇಪ್ಪತ್ತು ಸಾವಿರ ರೂಪಾಯಿ ನಮಗೆ ಬಂತು. ಅದರಿಂದ ನಾವು ಮುಂದಿನ
सर ज्ञानमूर्ति एक छोटा किसान है सर, इनके पास साढ़े तीन एकड़ का जमीन है, सूखे जमीन है सर.
ನಾನು ಕೇಳು.
ये, ये एक सर 2016 में जब इन्होंने खेती करने शुरू किए थे तब डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट लोगों ने बताया कि अ, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का परिचय करवाया, इनका रजिस्ट्रेशन करवाया सर छः सौ रुपये इन्होंने इंश्योरेंस प्रीमियम भरा. वो, अ, दुर्भाग्यवशात उस साल में बारिश की कमी की वजह से फसल का नष्ट हो गया सर. 2017 में इनको 20,500 रुपए इंश्योरेंस का पैसा मिल गया सर. इसी पैसे से इन्होंने बेटा का एजुकेशन के भी करवाया सर, कॉलेज में ज्वाइन किया सर।
कितना पैसा मिला कितना पैसा मिला?
बी बीस हजार पाँच सौ मिला है सर हाँ सर.
तीस हजार रुपया.
और सर 2017 में अच्छा बारिश हुआ, अच्छे फसल भी मिला है सर, वो संतुष्ट है सर.
आपके साथ और भी कोई लोग बैठे हैं?
हाँ सर, जयशंकर जी है.
ನಮಸ್ತೆ ಸರ್.
ಮಾತಾಡಿ.
ನಮಸ್ತೆ, ನಾನು ಆ, ಜೈಶಂಕರ್ ಅಂತ, ನಾಗಶೆಟ್ಟಹಳ್ಳಿ, ಮಾಗಡಿ ತಾಲೂಕು. ನಾನು ಮೂ ಎರಡು ಮುಕ್ಕಾಲು ಎಕರೆ ಜಮೀನು ಹೊಂದಿದ್ದೀನಿ. ನಾನು ಒಣ ಬೇಸಾಯ ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೆ, ರಾಗಿ ಮತ್ತು ಜೋಳ ಮಾವು ಬೆಳೀತಾ ಇದ್ದೆ. ಎರಡು ಸಾವಿರದ ಹದಿನಾರರಲ್ಲಿ ನಾನು ಕೃಷಿ ಇಲಾಖೆ ಮಾಹಿತಿಯಿಂದ ಫಸಲ್ ಬಿಮಾ ಯೋಜನೆ ಅಡಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಸಂದೇಶ ಕೊಟ್ಟರು. ಅದ್ರ ಪ್ರಕಾರ ನಾನು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಖಾತೆಗೆ ಆರುನೂರು ಚಿಲ್ಲರೆ ಹಣ ಪಾವತಿ ಮಾಡಿದೆ. ಎರಡು ಸಾವಿರದ ಹದಿನೇಳರಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಆ, ಬೆಳೆ ಹಾನಿ ಆಯಿತು. ಹಾನಿ ಆದಮೇಲೆ ನನಗೆ ಭಾರಿ ಕಂಗಾಲಾಗಿತ್ತು, ಬೆಳೆ ಹಾನಿ ಆಯ್ತಲ್ಲ ಅಂತ ಕಂಗಾಲಾಯಿತು. ಎರಡು ಸಾವಿರದ ಹದಿನೇಳರಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಎರಡು ಸಾವಿರ ಇಪ್ಪತ್ತು ಸಾವಿರ ಚಿಲ್ಲರೆ ಅದು ಅಮೌ ಮ- ಮೊತ್ತ ಬಂತು, ಬ್ಯಾಂಕ್ ಖಾತೆಗೆ ನೇರವಾಗಿ ಮ ಬಂತು. ಅದನ್ನು ತಗೊಂಡು ಮುಂದಿನ ಬೆಳೆಗೆ ಅನುಕೂಲ ಆಯಿತು. ಮತ್ತು ನಾನು ಗೋಬರ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ, ಇದರಿಂದ ಒಳ್ಳೆಯ ಅನುಕೂಲ ಪಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ. ಇದರಿಂದ ನಾನು ಮತ್ತೆ ವರ್ಷ ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಪ್ರೀಮಿಯಂ ಕಟ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಮತ್ತು ನನ್ನ ಅಕ್ಕಪಕ್ಕದ ರೈತರುಗಳಿಗೂ ಸಹ ನಾನು ಸಲಹೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ. ಇದರಂತೆ ನನಗೆ ಉಪಯೋಗ ಆದಂತೆ ಮತ್ತೆ ರೈತರುಗಳಿಗೂ ಆ ಥರ ಉಪಯೋಗ ಆಗಲಿ ಅಂತ ನನ್ನ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಸರ್.
सर जयशंकर जी कह रहे हैं कि ये भी बहुत छोटे किसान है सर, तीन एकड़ से कम जमीन है, ड्राईलैंड से है सर, उसी गांव से है सर, नागशेट्टीहल्ली गांव से। इन्होंने भी क्रॉप इंश्योरेंस का लिया था सर 2016 में, उसी की वजह से अ, इनको 2000 प्रधानमंत्री
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना।
ಹೌದು ಸರ್ ಹೌದು ಸರ್ ಹೌದು ಸರ್
फसल बीमा योजना का रजिस्ट्रेशन करवाया था सर। 2017 में इनको बीस हजार तीन सौ बीस रुपए मिला सर परिहार के रूप में,
जमा कितना किया था?
छह सौ रुपए सर।
600 रुपया जमा किया और बीस हजार रुपया मिला।
हाँ सर।
ಹೌದು ಸರ್ ಹೌದು ಸರ್ ಹೌದು ಸರ್
और सर इसी पैसा से इन्होंने तीन अच्छे काम किया सर। एक तो है सर गोबर गैस का कनेक्शन लिया है सर।
हाँ हाँ।
दूसरा है सर एक छोटा सा स्प्रिंकलर इरिगेशन करवाया है सर, इसी के थ्रू चारा और अ, मकाई कल्टीवेट कर रहे हैं और गाय का भी खरीदा है सर।
ಹೌದು ಸರ್.
और तीसरा है सर बेटा का एजुकेशन के लिए भी पैसा खर्चा किया है सर। ये कह रहे हैं कि 2017 में इसी पैसे से इनका लाइवलीहुड स्टेटस अच्छा हुआ और संतुष्ट है सर।
देखिए, कृषि क्षेत्र में इंश्योरेंस की हालत पहले कितनी बदतर थी, ये सारे देश का जान प-, प-, पता है, सब किसानों को पता है और किसान का विश्वास भी उठ गया था। किसान को कुछ नहीं मिलता था। फसल उगने से लेकर तैयारी तक का पूरा कालखंड मौसम से जुड़ी चिंता में बीत जाता है। मौसम की मार से हमारा किसान चिंता मुक्त हो, उसका विश्वास बना रहे, इसके लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत न सिर्फ प्रीमियम कम किया बल्कि इन-, इन-, इंश्योरेंस का दायरा भी बढ़ा दिया गया। इस योजना के बाद अब प्रति किसान मिलने वाली क्लेम राशि डबल से दो गुना से भी अधिक हो गई है। खरीफ सीजन की तुलना करें तो पिछली सरकार के चार साल में कवरेज से हमारी सरकार के चार साल में जो कुल कवरेज है उसमें करीब करीब साठ पैंसठ प्रतिशत वृद्धि हुई है। अभी हमने देखा था कि जयरामैया जी कह रहे थे या कमलम्मा जी कह रही थी कि सॉइल होल का हेल्थ कार्ड का कितना उन्होंने बखूबी उपयोग किया और जो उन्हें कितना लाभ हुआ।
कृषि के लिए जमीन की रक्षा हो, जमीन समृद्ध रहे, हमारी जमीन, हमारी धरती माता बीमार नहीं होनी चाहिए, वो तंदुरुस्त होनी चाहिए। इसके लिए सॉइल हेल्थ कार्ड शुरू किया गया। आज देश में करीब करीब साढ़े बारह करोड़ से ज्यादा किसानों को सॉइल हेल्थ कार्ड बांटे जा चुके हैं। सॉइल हेल्थ कार्ड से मिल रही जानकारी के आधार पर जो किसान खेती कर रहे हैं उनकी पैदावार भी बढ़ रही है और खाद पर भी, दवाइयों पर भी खर्च कम हो रहा है। आइए हम जरा नॉर्थ ईस्ट चलते हैं, देश के पूर्वी क्षेत्र में हम सिक्किम चलते हैं। आप सबको मालूम होगा सिक्किम हमारे देश का पहला, पहला ऑर्गेनिक स्टेट बना है। पूरा राज्य केमिकल फर्टिलाइजर का उपयोग नहीं करता है, पूरा राज्य। और सिक्किम ने दुनिया में अपना नाम कमाया है। आइए सिक्किम में कुछ किसानों से बात करते हैं, उनके अनुभव सुनते हैं।
नमस्ते सर, मेरा नाम पेमकी लेप्चा है और मैं तिमपेम से हूँ और मेरे पास जीरो पॉइंट थ्री है पेमकी लेप्चा और पेमकी लेप्चा है सर।
क्या, क्या शुभ नाम आपका?
और मेरे पास जीरो पॉइंट थ्री हेक्टेयर ज़मीन है सर, उसमें मैं जैविक खेती करता हूँ सर।
हाँ बताइए।
अ, पहले मेरे पास पचास हज़ार ऐसा होता था साल में। अभी 2014 से मैं आईसीएआर के साथ जुड़कर और वो लोग नई नई तकनीक सिखा के, वो पहले हम लोग खेत में कुछ नहीं लगाते थे धान काटने के बाद, अभी हम लोग वहाँ पे जीरो टेरेस में मटर गोभी ऐसा लगाते थे। और इसके बाद मेरा इनकम डबल हो गया सर, ईयरली दो लाख हो है सर। और मेरा ये टेक्निक देखकर मेरे ग्रुप का दूसरा फ- लोग भी वो काम कर रहा है और आसपास का दूसरा लोग भी ये अडॉप्ट कर रहे हैं जीरो टेरेस में। और सर मुझे महिंद्रा एग्री अवार्ड से, महिंद्रा से एग्री अवार्ड भी मिला था सर 2017 में।
वाह वाह वाह,
नमस्ते।
हाँ, बहुत बढ़िया काम किया आपने,
जी सर।
आपकी आय भी बढ़ गई। आपके साथ और भी बहुत लोग बड़े उत्साह में दिखते हैं, कुछ कहना चाहते हैं ऐसा लग रहा है, बताइए।
जी सर।
नमस्कार सर,
नमस्ते।
मेरा नाम नीमश्रिंग लेप्चा है। मैं लोअर नामडोक पूर्व सिक्किम से हूँ। मेरा पास छः एकड़ ज़मीन है और मैं उसमें जैविक अदरक का खेती करता हूँ। और लास्ट ईयर मैंने छः क्विंटल अदरक अपना बाड़ी में खेती किया था।
आपके यहाँ अदरक तो बहुत फेमस है, आपका अदरक तो
तो हर सर ये अदरक लाया भी है और <clears throat> हाँ सर, और इसमें से हार्वेस्ट करने के बाद
लाया है, दिखता है। जरा हाथ में लेकर के दिखाइए, सारे देश के किसान देखें कैसा अदरक होता है आपका।
सर अदरक, अदरक ये है सर, <clears throat> ये अदरक है सिक्किम का मेजर क्रॉप जो, अ, जैविक खेती में एक नंबर में आते हैं सर।
हाँ। हाँ,
और लास्ट ईयर मैंने इसको, अ, छः क्विंटल अदरक लगाया था, तो इसको, अ, बहुत बढ़िया तरीका से आमदन हुआ, इसको 40 क्विंटल हुआ हार्वेस्ट करने के टाइम। तो पहले 40 क्विंटल हुआ सर।
140 क्विंटल। हाँ।
इससे पहले ऐसा नहीं होता था, लेकिन जब से ये 2014 से मैं आई सी आर के वी के नफरी तादुंग से जुड़ा हूँ, तब से उन्होंने मुझे नया नया तकनीकी दी और नया नया टेक्नोलॉजी के माध्यम से मैं ये सब करने में सक्षम हुआ। मैं आई सी आर के वी के नफरी को धन्यवाद ज्ञापन करना चाहता हूँ और प्रधानमंत्री आपको भी धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि हम जैसा गरीब एक Farmers को भी इस मुकाम तक लाने में आप सभी लोगों का योगदान बहुत अहम है। और इसके अलावा मैं
देखिए देखिए, ऐसा नहीं है, कोई किसान को आगे नहीं लाता है। सचमुच में किसान देश को आगे लाता है। पूरा देश जो आगे बढ़ा है वो आप लोगों के कारण बढ़ा है, किसानों के कारण बढ़ा है, आपकी मेहनत के कारण बढ़ा है। और आपने तो ये कमाल करके दिया है, आधुनिक ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं और आपने एक बहुत बड़ा देश का नाम भी रोशन किया है।
और हाँ।
और सरकार परंपरागत कृषि विकास योजना के अंतर्गत ऑर्गेनिक फार्मिंग को पूरे देश में प्रोत्साहित करने में जुटी है। विशेष रूप से हमारे जो हिमालयन स्टेट हैं, उत्तर पूर्व को ऑर्गेनिक खेती के हब के तौर पर विकसित किया जा रहा है। आज देश में 22 लाख हेक्टेयर से ज्यादा जमीन पर ऑर्गेनिक फार्मिंग होती है, जो 2013-14 में सिर्फ 7 लाख हेक्टेयर थी। और मैं मानता हूं कि ये अपने आप में बहुत बड़ा काम हो रहा है। आइए हम पश्चिम बंगाल चलते हैं, वहां पर भी हमारे किसान भाइयों बहनों से बात करेंगे।
नमस्ते प्रधानमंत्री जी।
नमस्ते जी। नमस्ते।
मैं विकास गिरी हूँ, दक्षिण विकास गिरी।
क्या शुभ नाम?
मैं
नमस्कार बाबू। আপনি কেমন আছেন?
नमस्कार। ভালো আছি, আপনি কেমন আছেন सर?
ভালো আছেন।
मैं एक फिश Farmer हूँ, मैं प्रोग्रेसिव फिश Farmer हूँ। पहले तो मैं ग्रेजुएशन पास करने के बाद नौकरी ढूंढ रहा था, उस टाइम पे नौकरी।
ये, ये असली असली मछली रखी है कि?
हाँ सर, आपको दिखाने के लिए सर।
अच्छा,
झींगा अपने खेत से।
हाँ, झींगा भी लाए हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो बंगाली लोगों के तो मुंह में पानी छूट गया होगा।
सर मैं एक मछली पालक हूँ, तो मैं ग्रेजुएशन पास करने के बाद नौकरी ढूंढ रहा था, उस टाइम पे नौकरी नहीं मिला, बहुत कोशिश किया। उसके बाद थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा करके झींगा पालन और मछली पालन लेके उत्साह आए मुझ पे। फिर मैं निमपीठ केवीके के साथ संपर्क में आया, वहाँ पे सात दिन का करीबन ट्रेनिंग लिया। वहाँ से मैं मछली पालन और मछली का हैचरी, मतलब मछली का बीज तैयार करने के लिए जो प्रयुक्त मतलब टेक्नोलॉजी है वो मैं सीखा। उसके बाद मैं, मैं एक मछली पालन और मछली का हैचरी लगाया अपना खुद।
फिर वहाँ से अभी हम लोग देसी वाला जो मांगूर है उसका बीज तैयार कर रहे हैं। मैं लाया हूँ मेरे हैचरी से दिखाने के लिए सर आपको, ये सब मांगूर का सीड हम हम लोग का हैचरी में तैयार किया हुआ है। और सर कवई, देसी वाला जो कवई है उसका भी हम बीज तैयार कर रहे हैं। तैयार करने के बाद सर इसको ऐसे ऑक्सीजन पैकिंग करके फ्लाइट के माध्यम से सारा देश भर, केरला से लेकर सर हिमाचल से लेकर सिक्किम तक जहाँ पे हम लोग का कस्टमर है वहाँ से बाई फ्लाइट चला जाता है मछली का जो बच्चा है। हम लोग इंटरनेट
ऑक्सीजन ऑक्सीजन फील करते कैसे हैं?
इसमें ऑक्सीजन सर इस ये पॉलीथीन पैकेट के अंदर में मछली और पानी देके उसके बाद ऑक्सीजन इसमें डालते हैं, जो मतलब जो ऑक्सीजन हॉस्पिटल के लिए यूज होता है वो ऑक्सीजन डाल के उसको पैकिंग करके फ्लाइट के फ्लाइट में हम लोग जितना भी एयरपोर्ट है हम लोग का कस्टमर है वहां पे भेजते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हम्म। अच्छा।
तो वहां से Farmer लोग सब मछली लेके जाके उसके मछली पालन करते हैं सर।
हम्म देखिए अब तो एयरपोर्ट की संख्या हम बढ़ा रहे हैं, हवाई जहाज की संख्या बढ़ रही है, तो इसका मतलब हुआ कि आपका भी देश में मछली नई नई जगह पर पहुंचना शुरू हो जाएगा।
हम लोग को आत्मा से करीबन दो धन्यवाद सर, धन्यवाद सर, धन्यवाद सर। तो हम लोग अभी आत्मा जब हम हैचरी बनाए वो उस टाइम पे करीबन दो लाख रुपया आत्मा से मिला हैचरी बनाने के समय पर। अभी सर आ, आ, मतलब सभी का भगवान का कृपा से हम मेरा आय जो है करीबन आठ लाख रुपया हो गया है। कम हम लोग का टर्नओवर जो है करीबन बीस लाख रुपया हम लोग का टर्नओवर है। तो और भी नया नया जो इनिशिएटिव है, नया नया मछली यहाँ पे आ रहा है उसका भी हैचरी बनाने का मतलब अच्छी क्वालिटी का सीड देने के लिए कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि बीज ही सबसे अच्छा जो है जो Farmer को अच्छी मुकाम तक पहुंचा सकता है। तो ये बीज
और कितने लोगों को रोजगार दिया होगा आपने?
मेरे फार्म में सर अभी करीबन पंद्रह लोग एम्प्लॉयड है डायरेक्टली, और करीबन मुझसे मछली लेके सेल कर।
यानी तीन साल पहले आप खुद नौकरी ढूंढते थे और आज आप पंद्रह लोगों को रोजगार दे रहे हैं।
जी सर,
वाह, बहुत बधाई हो आपको। हम्म। आइए, और भी कोई होंगे आपके यहाँ?
हम लोग।
इतने बड़े उत्साही लोग बैठे हैं, सारे नौजवान हैं। मुझे खुशी इस बात की हो रही है कि सारे नौजवान इस काम में जुड़े हैं। बताइए।
नमस्ते प्रधानमंत्री जी।
नमस्ते, নমস্কার বাবু, আপনি কেমন আছেন?
आदरणीय प्रधान হ্যাঁ নমস্তে প্রধানমন্ত্রী জি। আমি ভালো আছি।
ভালো আছেন,
আপনি ভালো আছেন তো?
ভালো আছেন।
मैं अनूप छाटुई पश्चिम बंगाल का सुंदरबन से हूँ और मैं मेरा जो ज़मीन था पहले वो ज़मीन में इतना नीचा ज़मीन था कि मैं ठीक से चाष नहीं कर पाता था।
हम्म
इसलिए अब मुझे तब मैं थोड़ा सोचने लगा कि मैं कलकत्ता चला जाऊँ कि यहाँ पर ठीक से काम नहीं हो बन पा रहा है। इसलिए तब मुझे निमपीठ कृषि विज्ञान केंद्र के द्वारा मुझे लैंड सेविंग का एक फार्मूला मिला। वहाँ पर मैं ट्रेनिंग लिया। ट्रेनिंग के बाद मैं उस मॉडल को अपना ज़मीन पे लगाया। लगाने के बाद मुझे लगा कि लैंड सेविंग जो है, जो एक जगह पर एक तालाब खोद के उसका मिट्टी को लेकर जो नीचा वाला ज़मीन था उसको मैंने उस नीचा ज़मीन के ऊंचा किया। ऊंचा करके जो एक फसली ज़मीन था वहाँ पर अभी तीन चार फसल हो जाता है। तो पहले में जब मैं मेरा तीस से पैंतीस हज़ार जो साल में इनकम था, अभी वो तीन लाख से ज़्यादा हो गया इनकम। और मेरे साथ साथ मेरे जो और भी किसान थे, मैं तो काम करता हूँ, मेरा परिवार भी काम करता है, मगर सर उस उस उसी ज़मीन में और भी गांव का मेरा किसान भाई पाँच छः लोग और काम करते हैं। और इस मॉडल को करीबन हज़ार से ज़्यादा लोग अपनाया है और वो इसका लाभ उठा रहा है।
वाह, बहुत बड़ा काम किया है आपने भाई।
और इस
हैं?
हाँ सर।
हैं। देखिए, नीली क्रांति, ब्लू रिवॉल्यूशन, समुद्री मछली पालन के विकास एवं मछुआरों के कल्याण की एक राष्ट्रीय योजना है। इसके अंतर्गत आर्थिक समृद्धि के लिए एक जिम्मेदार और टिकाऊ तरीके से प्रयास किया जा रहा है। इसमें मछली उत्पादन को बढ़ावा देना, मछली पालन का मॉडर्नाइजेशन करना, भोजन और पोषण सुरक्षा सुनिश्चित करना और मछुआरों और जलीय कृषि किसानों को सशक्त बनाने पर बल दिया गया है। पिछले तीन वर्षों के दौरान मछली उत्पादन में 20 परसेंट बीस प्रतिशत से अधिक वृद्धि हुई है। हमने नीली क्रांति योजना के तहत डीप सी फिशिंग के लिए योजना लागू की है, जिसके अंतर्गत पारंपरिक मछुआरों को केंद्र सरकार द्वारा गहरे समुद्र में मछली पकड़ने वाली नौकाओं की लागत मूल्य का 50 प्रतिशत या रुपया 40 लाख तक वित्तीय सहायता भी दी जाती है। किसान की आय दोगुना करने के लिए खेती के अतिरिक्त इससे जुड़े जो दूसरे व्यवसाय हैं, पशुपालन हो, पोल्ट्री फार्म हो, मछली पालन हो, सरकार उन पर भी विशेष ध्यान दे रही है। इस वर्ष सरकार ने बजट में पशुपालन और मछली पालन के लिए बहुत बड़ा फंड बनाया है। इसके लिए सरकार ने दस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। पशुपालन, मछली पालन, पोल्ट्री फार्म, ये सब तो प्रचलित है, लेकिन मधुमक्खी पालन पर विशेष ध्यान नहीं दिया गया। मधुमक्खी पालन भी किसानों के लिए एक तरह की आय का एक बहुत बड़ा जरिया बन सकता है।
खेती और बागवानी में मधुमक्खियां भी किसान के साथ साथ काम करती हैं, किसान को मदद करती हैं। मधुमक्खी पालन ना सिर्फ किसान की उपज बढ़ाने में मदद करती है, बल्कि शहद के रूप में अतिरिक्त कमाई का साधन भी बनाता है। आज सरकार मधुमक्खी पालन को ना सिर्फ बढ़ावा दे रही है, बल्कि इसके लिए पहले से कहीं अधिक पैसे का प्रावधान भी किया है। यूपीए के आखिरी चार वर्षों में साढ़े आठ सौ करोड़ के बजट की तुलना में बीते चार वर्षों में लगभग तीन हजार करोड़ रुपए मधुमक्खी पालन के लिए दिए गए, यानी लगभग ढाई सौ प्रतिशत की बढ़ोतरी। परिणाम ये हुआ है कि यूपीए के पिछली सरकार के चार वर्ष में जितना शहद पैदा होता था, उसमें लगभग तीस प्रतिशत बढ़ोतरी हुई है। और मैं खास करके मछली पालन से और समुद्री तट से जुड़े भाइयों से कहना चाहूंगा कि ऑर्नामेंटल फिश दुनिया में बहुत बड़ा व्यापार हो रहा है, बहुत बड़ा मार्केट है। ऑर्नामेंटल फिश की दिशा में भी आप लोगों ने सोचना चाहिए। दूसरा, समुद्री तट पर जब हम बारिश के दिनों में काम नहीं कर पाते हैं तो सीवीड की खेती, सीवीड भी बहुत ताकतवर है, उसका बहुत सारा उपयोग हो सकता है। वो सब्जी के रूप से लेकर के खेत में फर्टिलाइजर के रूप में अनेक रूप से काम आ सकता है, दवाइयों के लिए बहुत बड़ा काम आ सकता है। तो उन चीजों की दिशा में भी आप ध्यान देंगे तो बहुत लाभ होगा। आइए हम एकदम पूर्वी हिंदुस्तान से अब पश्चिमी छोर पर चलते हैं। नॉर्थ ईस्ट पश्चिम बंगाल को लेकर के आप राजस्थान की ओर चलते हैं। आइए हम जोधपुर चलते हैं।
नमस्कार सर।
नमस्ते जी। राम राम।
मैं जो राम राम सर। मैं विमला सिहाग जोधपुर से। मैं एक प्रगतिशील महिला किसान हूँ और मैंने करीब पंद्रह साल पहले कुछ बेर के पौधे लगाए थे जो काजरी की किस्म के ग्राफ्टिंग किए हुए थे। उसके बाद में मैं समय समय पर काजरी में और केवीके में संपर्क में रहती थी और कुछ प्रशिक्षण लिया था। उसके बाद मैंने ग्राफ्टिंग कैसे करते हैं ये भी सीखा था। ये सीखने के बाद मैंने अपने खेत के अंदर जो देसी पौधे थे उसके ऊपर खुद ने ग्राफ्टिंग करना शुरू किया और कुछ गूंदे के पौधे लगाए। फिर जो कुछ जंगली पौधे थे जो रायगुंदी कहलाती है हमारे यहाँ, उसके ऊपर मैंने गूंदे की ग्राफ्टिंग की और उससे मुझे एक नई चीज़ पता चली कि जो गूंदे का पेड़ साल में एक बार पैदावार कर देता है, वो साल में दो बार मुझे उपज देने लगा, जिससे मेरी आय में इंक्रीज, मेरी आय में बढ़ोतरी हुई और मैंने, मैं खुश हुई कि इससे किसानों को भी अगर ये पौधे लगाते हैं तो उनको भी उनकी आय में दुगना फ़ायदा मिलेगा। और मेरे पास काफ़ी किसान आते हैं, किसान बहनें भी आती हैं और केवीके के संपर्क में रहती हूँ और किसानों को मैं बडिंग करना भी सिखाती हूँ। दूसरा, केवीके से जो मैंने प्रशिक्षण लिया उसके अंदर वैल्यू एडिशन का जो जो काम है वो करती हूँ। उसके अंदर भी मैंने अलग अलग चीज़ें सीखी है कि किस चीज़ को किस तरह से काम में लेना है। और उसके लिए मैंने जो जोधपुर के आसपास के आठ दस गाँव हैं वहाँ की महिलाओं को मैं समय समय पर ग्रुप के साथ लेके आती हूँ, उनको भी ये चीज़ें सिखाती हूँ ताकि उनके भी जो खेती करती है महिलाएं, उनके खेत में जो काम, जो फसलें होती है उसको कैसे, उसका मूल्य संवर्धन कैसे किया जाए। और फिर मुझे एक सोलर ड्रायर भी मिला काजरी से, जिसके अंदर मैं अपने खेत में जो होने वाली फसल है, जैसे बेर है, गूंदा है, आंवला है या खेजड़ी की सांगरी है, इन सबको सोलर ड्रायर में सुखा के उसका भी, उसको भी मैं जब पैकिंग करके बेचती हूँ तो मुझे उसमें भी काफ़ी अच्छा पैसा मिलता है, जिससे कि मेरी आय में बढ़ोतरी हुई है। जब मैं पहले खेती करती थी उस समय मेरी सालाना आय करीब डेढ़ लाख के करीब थी और आज जब मैं करती हूँ और जैविक भी करती हूँ साथ में, इससे मेरी आय करीब तीन साढ़े तीन लाख हो गई है।
तो आप और और लोग भी आपके यहाँ लगातार सीखने के लिए आते हैं?
हाँ सर, सीखने भी आते हैं, मैं खुद जाके भी उनको सिखाती हूँ।
चलिए, आपने बहुत बढ़िया काम किया है और आपने परंपरागत कृषि के साथ विज्ञान को जोड़ा है, आधुनिक चीजों को जोड़ा है और खुद ने प्रयोग करके हिम्मत की है और सोलर ड्रायर तक की आपकी प्रगति हो रही है, पैकेजिंग का काम कर रही है, तो आप अपने आप में आप किसानी से ज्यादा एंटरप्रेन्योर के रूप में बहुत बड़ा काम कर लिए हैं। आइए, और भी कुछ लोग वहां बैठे होंगे, उनको भी सुनेंगे।
सर सादर प्रणाम, जय माता जी की।
जय माता जी।
मेरा नाम गोवर्धन सिंह, मेरा नाम गोवर्धन सिंह रावणा राजपूत, ग्राम चेलावास, जिला पाली का निवासी हूँ। सर पहले मैं परंपरागत खेतीबाड़ी करता था, उसमें मतलब बहुत कम आय होती थी, तो मेरे को लगता था कि ये खेतीबाड़ी मतलब
हाँ बताइए। आप पाली यानी हमारे पड़ोसी होंगे भाई।
हाँ सर, बिल्कुल सर।
हाँ।
पहले सर आय बहुत कम होती थी, तो मेरे को लगता था ये खेतीबाड़ी में मतलब इतना मुनाफा नहीं है, तो उसमें मतलब समय की बर्बादी ज़्यादा होती थी। मैं भी घर वालों को कहता था कि ये मेरी पढ़ाई के साथ में मैं खेती को देख लिया करूँगा, इसमें इंटरेस्टेड रखूँगा, आप थोड़ा चेंजेस करो। तो उनको थोड़ा पहले पहले लगा कि ये पागलपन कर रहा है, उनको थोड़ा मतलब अलग सा लग रहा था। फिर मैंने ये परंपरागत खेती छोड़ के बागवानी की तरफ अपना रुझान किया। तो उसके लिए मेरे को ज़रूरत थी अच्छी कहीं से जानकारी मिल जाए। तो मेरा एक करीबी साथी है अर्जुन वैष्णव, उसने मेरे को बताया कि आप कृषि विज्ञान केंद्र पाली चले जाओ।
अब तो आपको पानी मिल गया है ना?
हाँ सर।
अब तो पानी मिला है ना आपको?
नहीं सर।
पानी मिल गया ना पाली में। पीने वाला।
सर हमारा इलाका मारवाड़ जंक्शन साइड में पड़ता है, पहाड़ों के नज़दीक में।
हाँ। हम्म।
तो सर फिर कृषि विज्ञान केंद्र से मैंने 200 घंटे का ये कौशल विकास केंद्र से मैंने बहुत सारा सीखने को मिला, जिसमें मेरे को ये अनार के बारे में बहुत बढ़िया सीखने को मिला, जिसमें कृषि विज्ञान केंद्र पाली द्वारा अनार के साथ में सागवान की खेती का मुझे एक अच्छा दिया गया कि आप ये खेती करो। तो मैं सागवान के चार हज़ार पौधे लगाए।
आप अपने अपने पड़ोस में, अपने पड़ोस गुजरात में थराद में जाके देखा कि अनार का कैसी खेती होती है?
हाँ सर। जी सर बिल्कुल, थराड और ये मैंने कच्छ भुज का भी एरिया मैंने पूरा देखा है घूम के।
हाँ, क्योंकि आपकी जमीन, आपकी जमीन का स्वभाव ऐसा ही है और वहां पर उन्होंने अनार में बड़ी रिवॉल्यूशन कर दिया है।
तो सर मैंने अनार के आ, सर बहुत ज़्यादा कमज़ोर ना ना। हाँ सर ज़मीन हमारी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उसमें हमारे पानी भी लगभग इधर नब्बे परसेंट पानी खारा है और ज़मीन में इतनी उर्वरकता शक्ति नहीं है।
हाँ। हम्म।
तो फिर मैंने तो पहले ये सोच रखा था कि मैं केमिकल फर्टिलाइज़र तो कभी एक दाना भी यूज़ नहीं करूँगा। तो मैं चार साल से ही ये ऑर्गेनिक खेती कर रहा हूँ पूरा।
देखिए, राजस्थान जो हमेशा सूखे की चर्चा होती थी, राजस्थान जहां हमेशा इस कठिनाइयां, रेगिस्तान यानी धूल की डमरी, यही हमने लोगों की जिंदगी, और उसमें से आज आप कृषि क्षेत्र में आधुनिकता ला करके, विज्ञान का उपयोग करके, जैसे इजराइल के लोगों ने कमाल किया है, वैसा कमाल आज खास करके गुजरात और राजस्थान के सीमावर्ती किसान कर रहे हैं, रेगिस्तान से सटे हुए किसान कर रहे हैं।
और इसके।
अपने आप में बहुत बड़ा काम आप लोगों ने किया है। देश के और किसानों को भी कम पानी के बाद भी, दुर्बल जमीन के बाद भी बुद्धिपूर्वक विज्ञान का उपयोग करते हुए पसीना बहा करके सचमुच में कैसे पैदावार की जा सकती है, ये आपने दिखाया है। आइए हम फिर से एक बार चलते हैं पूरब की तरफ, जय जगन्नाथ की धरती पर चलते हैं उड़ीसा।
ସାର୍ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।
जय जगन्नाथ।
ସାର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରଣାମ। ସାର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ସାଦର ପ୍ରଣାମ।
ଆପଣ କେମିତି ଅଛନ୍ତି?
अच्छा है सर।
हाँ बताइए।
सर मेरा नाम वेणुधर प्रधान है, GP Durgapur, district Angul.
हम्म।
Sir sir मैं इंटीग्रेटेड फार्मिंग है। ମୁଁ ସାର୍ ମୋର ସାର୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟେଡ୍ ଫାର୍ମିଂରେ ସାର୍ ବାପାଙ୍କର ପାଞ୍ଚ ଏକର ଜମି ଥିଲା।
हाँ बोलिए बोलिए।
ସେଠି ସେଥିରେ ବାପା ପୁରୁଣା ପଦ୍ଧତିରେ ଧାନ ଚାଷ, ପରିବା ଚାଷ ଏବଂ ବାଦାମ, ବିରି, ମୁଗ କରୁଥିଲେ।
हाँ कोई हिंदी कर दें जरा।
हाँ, मेरे पापा पहले चार साल पाँच साल पहले मेरे पापा चार एकड़ पाँच एकड़ जमीन में सिर्फ धान और मूंगफली का खेती करते थे और बाकी जो जमीन था दो एकड़ में करते थे और बाकी तीन एकड़ मेरा खाली आता था।
ସାର୍ ମୁଁ ସେଥିରେ କୃଷି କୃଷି ବିଜ୍ଞାନ ଉନ୍ନତ ପ୍ରଣାଳୀରେ ଧାନ ଚାଷ ଚାଷ କରିବା ପାଇଁ କୃଷି ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ରକୁ ଆସିଥିଲି।
मैं कृषि विज्ञान केंद्र से प्रशिक्षण मिला मुझे।
ସେ ସେଠି ମୁଁ ସାର୍ କିଛି ଉନ୍ନତ ପ୍ରଣାଳୀରେ ଚାଷ କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ଜାଗାରେ ମାଛ ଚାଷ, ପରିବା ଚାଷ, ଧାନ ଚାଷ, ଗୋପାଳନ, ରଙ୍ଗିନୀ ମାଛ ଚାଷ, ଆଜୋଲା ଚାଷ, କୁକୁଡ଼ା ଚାଷ, ବତକ ଚାଷ, ଘାସ ଚାଷ କରୁଅଛି।
मेरा जो ज़मीन खाली पड़ता था वो कृषि विज्ञान केंद्र के संस्पर्श के आने के बाद मैंने सोचा कि खाली पड़ने के बाद उसको मैं कैसे उपयोग करूँ। तो फिर जो ज़मीन मेरा खाली था उसमें मैंने आ, बाकी जो मूंगफली का चा, चास है और उड़द दाल, वहाँ पे एजोला कल्टीवेशन ये किया। और मेरे पास एक तालाब भी था, तालाब में मैं मछली उत्पादन, वैज्ञानिक पद्धति से मछली उत्पादन करना शुरू किया और उसके साथ अभी रंगीन मछली उत्पादन जो कि ऑर्नामेंटल फिश रियरिंग उसको किया और उसका बाजार भी मैंने एक फिश एक्वा शॉप से रिलेट किया है।
ଏ ଯେଉଁ ସାର୍ ରଙ୍ଗୀନ ମାଛକୁ ମୁଁ ଆଣି ଆମ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟର ହେଡ଼କ୍ୱାର୍ଟର ଆକ୍ୱାସପ୍କୁ ବିକ୍ରି କରୁଛି। ଗୋ ଆଉ ସାର୍ ଯେଉଁ ଧାନ ଚାଷ କରୁଛି, ଜୈବିକ ପଦ୍ଧତିରେ ଧାନ ଚାଷ କରୁଛି। ସେଥିରେ ସାର୍ ଆମର ଯେଉଁ ଗୋରୁମୂତ୍ରକୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଧାନକୁ କେମିକାଲରେ ବିଶୋଧନ ନ କରି ଗୋରୁମୂତ୍ରରେ ବିଶୋଧନ କରି ଚାରା ଏବଂ ମଞ୍ଜିକୁ ଲଗାଉଛି।
मैं जो खेती करता हूँ उसमें रासायनिक सार का व्यवहार बहुत कम करता हूँ और ज़्यादातर मैं मेरा जो गाय गोपालन भी है, गाय से जो गोमूत्र निकलता है उसका व्यवहार करके मैं बीज का, धान का बीज का, विशेष करके सब्जियों का बीज का उसका विशोधन करता हूँ और मुझे लाभ होता है और लागत में मेरा जो खर्चा है उसकी कमी भी होती है और प्रॉफिट भी ज़्यादा होती है।
अभी कितना कमाते हैं?
ଟ୍ରିପ୍ ଅବି ସାର୍ ବାପା ଯେଉଁ ଯେତେବେଳେ ଚାଷ କରୁଥିଲେ ସାର୍ ଚାଳିଶରୁ ପଚାଶ ହଜାର କମାଥାଏ। मैं ସାର୍ ଯେଉଁ ଚାଷ କରୁଛି ସେଥିରେ ଚାରିରୁ ପାଞ୍ଚ ଲାଖ କମା କମାଣି ହେଲା।
पाँच लाख। हाँ बताइए।
पाँच लाख अभी
ସାର୍ ସାର୍
हाँ बता दीजिए, बता दीजिए आप, क्योंकि और लोगों को हिंदी समझने के लिए जरूरी है। देश भर के किसान सुन रहे हैं।
पहले पहले दो तीन खेती करते थे, चालीस पचास हजार रुपया मिलता था।
ସାର୍ ସାର୍
अभी समन्वित कृषि करने के बाद मुझे चार पाँच लाख का मुनाफा हो रहा है साल सालाना में।
वाह।
ଏ ସାର୍ ଯେଉଁ ସାର୍ ଯେଉଁ ବତକ ରଖି
और भी कोई किसान होंगे वहां, उनसे भी सुनेंगे कुछ।
ସାର୍ ଯେଉଁ ବତକ ରଖିଛି ସେ ସାର୍ ବନ୍ଧରେ ପହଁରିବା ଦ୍ୱାରା ତାର ମଳ ସେ ଦେବା ଦ୍ୱାରା ମାଛର ଗ୍ରୋଥ ବଢ଼ୁଛି।
हाँ, और किसे सुनेंगे?
ନମସ୍କାର।
नमस्ते।
ମୁଁ ବୀଣାପାଣି ରାଉତ ଅନୁଗୁଳ
આપણા କାମ ଦାମ କେମିତି ଚାଲିଛି?
ଭଲ ଚାଲିଛି। ବୀଣାପାଣି ରାଉତ ଅନୁଗୁଳ ଜିଲ୍ଲା କୁଶାସିଂହା ଗାଁରୁ ଆସିଅଛି।
मेरा नाम बीना पानी राउत है, मैं कुसासिंगा ग्राम अनुगुल जिला से हूँ।
ପାରମ୍ପରିକ ହିସାବରେ ଗାଁ ଗହଳିର ରୀତିନୀତି ହିସାବରେ ଆମେ ଅନାବନା ଅନ୍ଧ ଭାବିକି ଚାଷ କରୁଥିଲୁ, କିନ୍ତୁ ସେଥିରେ କମ୍ ଆୟ ହେଉଥିଲା। ଆମର କେବିକେ ବା ବୈଜ୍ଞାନିକ ଏବଂ କୃଷି ଆମ ଜିଲ୍ଲାର କୃଷି ଅଧିକାରୀ ପରାମର୍ଶ ନେଇ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ଟ୍ରେନିଂ ଏବଂ ନୂଆ ନୂଆ କିସମ ଉନ୍ନତ ପ୍ରକାରର ଚାଷ ଶିଖିବା ପାଇଁ ଆଗେଇ ଆସିଲୁ। ତେଣୁ ଆମ କୃଷି ଅଧିକାରୀମାନେ ଉନ୍ନତ ଧରଣର ଚାଷ ଶିଖାଇ ଅଧିକ ଲାଭ ପାଇଲୁ କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚରେ।
सर बीना पानी जी का बोलना है कि उनके हस्बैंड का कुछ साल पहले एक्सीडेंट हुआ था और वो हैंडीकैप्ड हो गए थे, तो उसने फिर उन, उन्होंने फिर सोचा कि कैसे वो खेती करके आगे बढ़ेंगे और परिवार को भी एक साथ लेके चलेंगे। फिर अभी वो पारंपरिक पद्धति से करते थे, सारे खेती करते थे लेकिन पारंपरिक पद्धति से करते थे और कम आय होता था। फिर केवीके के माध्यम से उन्होंने विभिन्न तकनीकी के बारे में उनको प्रशिक्षण दिया गया, कुछ क्षेत्र प्रदर्शन में उन्होंने भाग लिया, कुछ दो दो सौ तीन सौ घंटे के जो स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग होती है उनमें उन्होंने भी उसमें शामिल हुआ। फिर अभी वो सारी खेती वैज्ञानिक पद्धति से ही करते हैं।
ମୁଁ ନିଜେ
देखिए, आपके परिवार में इतनी बड़ी आफत आई, उसके बाद भी आपने हिम्मत न हारी और परंपरागत खेती से बाहर निकलने की भी हिम्मत दिखाई। और भी महिलाओं को आप प्रेरित करती हैं क्या? और भी महिलाएं आपसे सीखने आती हैं क्या?
ହଁ ହଁ ସାର୍, ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ଏକାଠି କରି ଗୋଟେ କୋଅପରେଟିଭ୍ ମଲ୍ଟିପର୍ପସ୍ ମହିଳା ସୋସାଇଟି ବି ଗଠନ କରିଛି। ଚାଷୀମାନଙ୍କୁ ତାଲିମ ଅଭାବରୁ ମୁଁ ମଧ୍ୟ ନିଜେ ଗାଁ ଗହଳି ଯାଇ କିମ୍ବା ମୁଁ ନିଜେ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ ହେବା ସତ୍ତ୍ୱେ ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାବଲମ୍ବୀ କରିବା ପାଇଁ ଆଗେଇ ଆସିଛି।
सर इनका कहना है कि ये एक सौ इक्यावन महिलाओं को लेकर गांव के आसपास गांव के महिलाओं को लेकर एक मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव सोसाइटी जिसका नाम ज्योतिर्मयी कोऑपरेटिव सोसाइटी है उसका गठन किया और सामूहिक रूप से ये अभी इनपुट भी लेती हैं और बाजार में भी अपना प्रोड्यूस जो है सामूहिक रूप में बेचती हैं।
ओडिशा के सभी किसानों को मेरी तरफ से बहुत शुभकामनाएं हैं। आपने आधुनिकता को स्वीकार किया है और प्रगति क्या होती है वो आपने हिंदुस्तान में दिखाया है। आइए हम चलते हैं उत्तर प्रदेश की तरफ।
माननीय प्रधानमंत्री जी को नमस्कार।
अजय अजय
नमस्ते।
अ, मैं ग्राम शहबाज नगर डिस्ट्रिक्ट शाहजहांपुर का निवासी हूँ। मैं लगभग पिछले 20 साल से खेती कर रहा हूँ।
क्या क्या शुभ नाम आपका?
राजविंदर सिंह।
राजविंदर जी, बताइए भैया।
जी, मैं पिछले 20 साल से खेती कर रहा हूँ। मेरे पास लगभग अपनी 15 एकड़ ज़मीन है और मैं लगभग 15 एकड़ 15 एकड़ जी 15 एकड़ मैं लगभग लीज पे लेके करता हूँ।
कितनी कितनी ज़मीन है? पंद्रह एकड़। हम्म हम्म।
तो मैं पिछले तीन साल से ये देख रहा था कि जो पानी का स्तर नीचे जा रहा है तो परंपरागत खेती है, इसको छोड़ के मेरी आय भी बढ़ जाए और जो मैं पानी जो वेस्टेज हो रहा है और उसका स्तर नीचे जा रहा है, इसको कैसे रोका जाए। तो इस बीच मैं कृषि विज्ञान केंद्र गया और वहाँ मेरी कृषि विज्ञान केंद्र के डॉक्टर से बात हुई। उन्होंने मुझको सजेशन किया खरबूजा और तरबूज की खेती, ड्रिप इरिगेशन विद मल्चिंग। तो मैंने उनसे ये सब पूछ के एक ताइवान वैरायटी आती है बॉबी, जो ताइवान की वैरायटी है, काफ़ी मीठी होती है खरबूजे और तरबूज की, और वो उसकी खेती मैंने शुरू की। और मैंने जो ड्रिप है ये उद्यान विभाग से प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत मैंने अपने खेतों में ड्रिप लगवाई और मैंने ये खरबूजे तरबूज की जो खेती की और खेती करने के बाद में मैंने ब्रांडिंग की इसकी। जैसे कि अब सरकार की भी मंशा है और किसान की ज़रूरत है कि किसान की आय जो है वो दुगनी होनी चाहिए, बिल्कुल दुगनी होनी चाहिए। इसमें मैंने काम भी किया है और मैंने इसमें मेरा 20 साल का अनुभव भी है। अभी समय कम है, कभी फिर समय मिला तो आपसे मैं अपना अनुभव जरूर साझा करूंगा। तो मैं
कितने, कितना, अभी कितनी कमाई होती है राजविंदर जी आपकी?
जी हमारी 15 से 20 लाख रुपए जी इनकम इनकम हो जा रही है।
ये फूल गोभी वगैरह जो आपने रखी है, ये तो बहुत बड़ी बड़ी बन सकती है जी।
मगर जी जी वेजिटेबल जी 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 बड़ी बड़ी है जी, बड़ी बड़ी है। वेजिटेबल में भी कर रहे हैं, वेजिटेबल में कर रहे हैं, गेहूं धान को छोड़ दिया है, वेजिटेबल में किया है। मगर सर इसमें समस्याएं भी हैं कि किसान की जो खेती है वो लागत तो हर साल उतनी ही रहती है, बढ़ती है, आय स्थिर नहीं रहती, क्योंकि बाजार का जो भाव है।
इसीलिए तो ये सारे जो सारे जो हमारे प्रयास चल रहे हैं उसी के लिए चल रहे हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल आपके
और आपसे मैं बात इसी के लिए कर रहा हूं। आपके साथ और भी कोई लोग होंगे जो कुछ कहना चाहते होंगे?
जी जी।
मैं फ़हीम उज़्ज़मा खां नमस्कार जी।
जी।
मैं ग्राम उदारा ब्लॉक निगोही जनपद शाहजहानपुर से हूँ और मैं गन्ने फ़हीम उज़्ज़मा खां।
क्या क्या शुभ नाम बताया? फहीम उज्मा खान जी।
जी मैं गन्ने की खेती करता चला आ रहा था बराबर, लेकिन जब से मैंने देखा, मैं, मैं 2013 में गुजरात वाइब्रेंट में गया वहाँ पर, और जाने के बाद मैंने वहाँ पर देखा कि बहुत एडवर्स कंडीशन में वहाँ के किसान खेती कर रहे हैं और आपका जो प्रोग्राम था वो मैंने पूरा देखा और उसमें बहुत सारी चीज़ें सीखी और सीखने के बाद यहाँ पर जब मैं आया तो Uttar Pradesh sugar cane research और आपका केवीके और आपका कृषि विज्ञान केंद्र वाला और आपका कृषि विभाग से बहुत सारी सलाह लेने के बाद मैंने ट्रेंच मेथड जो था उसमें गन्ना बोना शुरू किया और उसमें इंटरक्रॉपिंग करी। और मैंने इंटरक्रॉपिंग ज़्यादा मैंने आटम में करी। आटम मीन्स जो अक्टूबर में बोया जाता गन्ना है उसमें करी। उसमें बहुत सारी इंटरक्रॉपिंग करके मैंने देखी कि जिसमें कम लागत में अच्छी आती है तो सबसे अच्छी जो दोनों पर असर डाले, हमारी पैदावार भी बढ़े और उसके बाद हमारे गन्ने में भी फ़ायदा करे, तो वो थी आलू की फसल। आलू की फसल से गन्ने की पैदावार भी बढ़ी और हमारे आलू की भी पैदावार बहुत बढ़ी और सब्जियां भी मैंने उसमें लगाई। और जो सबसे कम लागत वाली चीज़ थी वो लाही की फसल थी। मैंने 10 से 12 कुंटल उसमें लाही पैदा करी, तो एक तरह से मुझको बिल्कुल अपनी जो लागत गन्ने की होती थी वो पूरी की पूरी मेरी निकल आती थी। गन्ना मेरा अच्छा भी होता था और उससे बहुत सारी बीमारियां और बहुत सी जानवरों की जो नुकसान होता था वो भी उससे बचा मेरा। मैंने उस चीज़ को चलाया,
देखिए खान साहब, आप तो आप अभ्यासु हैं, गुजरात तक गए, सारा देखा, अभ्यास किया और जो सीख करके लाए आपने लागू किया। मुझे विश्वास है खान साहब आप अपने अड़ोस पड़ोस के किसानों को भी सिखाते होंगे। लेकिन अभी भी हमारे बहुत सारे किसान हैं जिनको लगता है कि गन्ने की खेती फ्लड इरिगेशन के बिना हो ही नहीं सकती। उनको समझाना चाहिए माइक्रो इरिगेशन से गन्ने की खेती अच्छी होती है, पानी बचता है, उसमें शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है और वो ज़्यादा कमाई देता है। ये बात लोगों को समझाने में आपकी मदद मिलेगी और आपने बहुत अच्छा काम किया है, मैं आपको बधाई देता हूं।
ये मैंने लगाया है।
मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आज जो लोग ये पूरा संवाद देख रहे हैं उन्हें बहुत गर्व होता होगा हमारे इन किसानों पर, उनकी मेहनत पर, उनकी प्रगति पर और उनके नए प्रयोगों पर। मैं मानता हूं कि जब देश के गांव का किसानों का उदय होगा तभी भारत का भी उदय होगा। जब हमारा किसान सशक्त होगा तभी देश सशक्त होगा। मेरे किसान भाइयों बहनों, मैं लगातार इस टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए देश के अलग-अलग लोगों से बात करता हूं। आज भी लाखों लोग, लाखों किसान मेरे साथ जुड़े हुए हैं। आपकी बात सिर्फ मैं नहीं, पूरा हिंदुस्तान सुन रहा है, हर किसान सुन रहा है, आपसे वो सीख भी रहा है, सरकार में बैठे हुए लोग भी सुन रहे हैं, आपकी बातें वो भी रजिस्टर कर रहे हैं, आपके प्रयोगों की वो भी चर्चा करेंगे, इन चीजों को आगे लागू करने के लिए प्रयास करेंगे। और ये मेरा क्रम चलता रहेगा, क्योंकि मेरे लिए ये कार्यक्रम एक यूनिवर्सिटी बन गया है जो मुझे हर हफ्ते कुछ न कुछ सिखाता है, देशवासियों से सिखाता है, हिंदुस्तान के दूर दराज के लोगों से मिलने का मौका देता है, बातचीत का मौका मिलता है। टेक्नोलॉजी के माध्यम से मैं आपसे बहुत कुछ सीख रहा हूं, समझ रहा हूं और देश के भिन्न भिन्न भागों में क्या-क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, उसकी सीधी जानकारी मुझे आपके माध्यम से मिल रही है। तो मैं अगले बुधवार को फिर से मिलने वाला हूं, अगले बुधवार यानी कि 27 जून को। और मैं 27 जून को हमारे गरीब लोग, हमारे निम्न मध्यम वर्ग के लोग, हमारे मध्यम वर्ग के लोग, हमारे किसान भाई बहन, हमारे कारीगर भाई बहन, जो सामाजिक सुरक्षा लेकर जो बीमा योजनाएं चलाई जा रही हैं, उनके बारे में मैं उनसे बात करूंगा। सुरक्षा बीमा योजना से उनको क्या लाभ हुआ है, क्योंकि बहुत बड़े व्यापक तौर पर हमने काम किया है और मुझे पूरा भरोसा है कि आप सब किसान मेरे बहनों और भाइयों इन योजनाओं का अपनाया ही होगा, आपने भी उस सुरक्षा बीमा का लाभ लिया होगा। और मुझे इस बात की खुशी है कि आज मेरे सभी देश के किसानों के दर्शन करने का मुझे मौका मिला, उनके आशीर्वाद प्राप्त करने का वो मौका मिला, उनके परिश्रम की गाथाएं सुनने का मौका मिला, उनकी लगन, उनकी तपस्या ये आज देश को नई ऊंचाइयों पर ले जा रही है। मैं फिर एक बार मेरे सभी किसान भाइयों बहनों को नमन करता हूं। आपने समय निकाला, मुझे बहुत कुछ बातें बताई, मैं बहुत बहुत आपका आभारी हूं। धन्यवाद।
You're watching live Prime Minister Narendra Modi's candid uh, conversation and connection with farmers uh, across the country. He was speaking about the various reforms and their impact uh, that can be seen uh, all across the country. He began his uh, address and conversation with the farmers by speaking about how a stage-wise vision uh, for uh, the welfare of farmers was created.